Hello everybody, this is Diggraas Singh Rajput, welcome to Magnet Pains इस वीडियो लेक्चर से एक नया चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, एक मजदार चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं Class 11th Political Science के जो स्टुडेंट्स हैं, उन लोगों की जो Political Theory वाली बुक है आप लोगों की बुक में जो आपका तीसरा चाप्टर है ये, कौनसा? Equality, एक चीज़ मजदार क्या हो ये पता इस बुक के साथ में, कि इस बुक में चाप्टर के नाम छोटे-छोटे हैं Indian Constitution Network, बुक के नाम इतना बड़ा, उसमें चाप्टर भी बड़े-बड़े, ठीक, यहां कहा है, सब कुछ छोटा-छोटा है तो Political Theory का जो आपका अगला चाप्टर है, Equality, इसे हम इस वीडियो लेक्चर से स्टार्ट करने वाले हैं पहला वीडियो लेक्टर है, introductory video lecture है, introductory video lecture में क्या होता है तो मैं आपको chapter की theme समझाता हूँ, कि chapter आखिर है किस बारे में, chapter की आत्मा जो है वो इस वीडियो में आपको जानने को मिल जाएगी ठीक, चैप्टर की थीम बताऊंगा और उसे के साथ साथ ये बताऊंगा कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ेंगे, कैसे हमारा चैप्टर unfold होने वाला है, ये सारी चीज़े हम इस वीडियो में specifically जानने वाले हैं, समझने वाले हैं, अब देखो, चैप्टर जो है न आपको चैप्टर वन में ही बता दिया था ये, अब बुरा मत मानना आप लोग, क्या, चैप्टर वन में ही मैंने बोला था कि पूरी थ्योरी है, पूरा का पूरा चैप्टर, पूरा का पूरा बुक जो है आपका ये वाला, वो किस पे बेज़ड है, पूरी के पूरी बुक जो है वो इसी तरह के ideas पर based है, तो आप अलग-अलग political ideas, वो ideas जो आपके जीवन का एक अभिन दंग है, ठीक है, अभी आपने freedom पड़के आये हो जैसे, तो freedom, आपने जब पूरा chapter पड़ाये तो मैंने आपको 1532 एक्जामपल बताये होंगे, ठीक है, just joking, तो इतने एक्जामपल बता क्या होगा, अपनी life में कहा, equality शब्दों सुनते से हमें क्या relate होता है, देखो, 95% students को, 95% students ने, जो चीज़ imagine कियोगी, equality सुनते से वो मैं बताता हूँ, अपने male और female के बीच में, girl और boy के बीच में, equality वाला idea आपने, imagine किया होगा, इस चीज़ को visualize किया होगा, ठीक है, तो ह आइडिया क्या होता है, हमारी life में कहीं जुड़ा है, जो political theory में आप पढ़ने वाले हो, आया समझ में, तो equality में रहो क्या है, equality का मतलब क्या होता है, समानता, आप सबको equal treat कर रहे हो, वो होती है equality, simple सा chapter है, आप सुचोगे सर, हाँ, इतनी इसी बात है कि एक शब्द में ची इतनी नहीं है, उसके भी multiple dimensions है, उन्हीं सारे multiple dimensions को आपको इस chapter में जानने को मिलेंगे, ठीक है, तो equality जो होते है, equality को अभी क्या करना है, relate the concept of equality with freedom, एक बहुत अच्छी exercise करेंगे हम, समझना इस चीज़ को, ठीक है, equality का जो idea, equality का जो concept है, वो freedom के साथ जोड़ के देखो, ठीक क्या सकते है, equality, liberty और fraternity जो है, यह अलग-अलग idea नहीं है, तीनों आपस में जुड़े हुए है, fraternity को अभी excited रखो, हम अगर दो idea की बात करें, कि equality और freedom कैसे आपस में जुआ हुआ है, तो समझो बहुत अच्छे से समझ नहां, concept है, equality और freedom अलग-अलग मत देखो, एक-एक से मत देखो, दोनों आख से एक साथ देखो, ठीक है, एक इनसान में जैसे, दो आखे रहती है, तो equality और freedom दोनों एक साथ चलना चाहिए, क्या होता है, कि A is equal to B, B is equal to C, और C is equal to D, ठीक, अब यह क्या कर दिया, आपने equality तो दे दिये, लेकिन इनको freedom नहीं दिये, जब आपन freedom is of no use, ठीक है, एक example देता हूँ, मैं आपको, अभी समझ नहीं आए, मुझे पता है, एक example से समझो, क्या होता है, कि टीचर ने क्या बोल दिया, सब बच्चे समान है, सब को बराबर बराबर नमबर दे देंगा, इस exam में हम, ठीक है, तो सब को 100 में से क्या कर दिये, सब को 95 95, 95, 95 दे दिये, अब एक बच्चा जो था, बहुत महनत करता था, ठीक है, उसने साल भर महनत करी, उसने यही सोचा है कि उसके 100 मार्क्स आएंगे, वो टीचर के पास जाता है, क्या बोलता है टीचर से, कि मैंने जादा महनत करी, मुझे जादा नमबर आना चीए, तो टीच लेवल पर क्या होगा, चीजों को, मतलब कोई कुछ करना ही नहीं चाहिए, वो सब समान है, बस बात खतम, आगे क्यों बढ़ना है किसी को, सब समान है, ठीक है, तो आपको freedom भी देना होगी, equality के साथ में, यही तो होता है, कि हम क्या करते हैं, हम exam करवाएंगे, exam एक्जाम एक दम free and fair manner में, equality को consider करते हैं, सभी को बराबर मौका देंगे exam में, लेकिन फिर individual initiative काम आएगा, freedom के हिसाब से अगर देखोगे, तो जो जितनी महनत करेगा, वो तना आगे जाएगा, आयना समझ में, तो equality और freedom साथ में होना चाहिए, हाँ सवरा आ गया समझ में, बहुत करे, तो अगर आप freedom दे रहे हो, equality नहीं दे रहे हो, तो भी दिक्कत है, तो क्या दिक्कत है देखो, तो freedom without equality उसके चलते क्या होगा, tyranny of few over the others, मतलब कि अब क्या होता है, ए जो है वो powerful है, freedom सब के पास में, ए powerful है, तो उस power के इस्तमाल करते हो क्या होता है, वो उस power के इस्तम को डरा पारे हो, धमका पारे हो, तो आप डरा हो, क्योंकि आपको freedom तो दे दी है, तो liberty without freedom would lead to the domination of few over the others, और इसको other way round अगर देखोगे, क्या कि freedom without liberty, ठीके, sorry, क्या खहेंगे इसको, equality without liberty, ठीके, equality without liberty would kill individual initiative, आगे ना समझ में, तो ये concept था, आपकी political theory में भी है, आपको जानना हमारा chapter क्या है, equality पर बेज़्ड है, ठीक है, तो chapter की core theme क्या है, पता है, core theme equality ही है, equality का मतलब क्या होता है, बोलो कि सर समानता भी तो बताया आपने, ठीक है, तो अब मैं आप से एक सवाल पुछता हूँ सीधा सा, ठीक, कि is treating everyone equally is all about equality, क्या समानता का मतलब सिर्फ इतना होता ह है कि आप सब को equally treat करो, सोचो dominant के लिए, क्या है, एक कह सकते है, visually impaired candidate जो है, ठीक है, जो नेतर हिन है, ठीक है, जो देख नहीं पाता है, आप उस इनसान को और एक ऐसे इनसान को जो अपनी आँखों से सब कुछ देख सकता है, ठीक है, तो उन दोनों इनसान को आप equally treat करोगे तो यह justiciable रहेगा, इसे आप justify कर सकते हो, बताओ, नहीं कर सकते हो, ठीक है, तो फिर से एक बार सवाल पर आते हैं कि equality का मतलब तो ही होता है, कि सब को समान रूप से देखना, लेकिन is treating everyone equally is all about equality, नहीं, ठीक है, और यहीं, इसलिए तो हम क्या करें, इसे chapter के format में पढ़ रह हैं, मतलब चश्मा भी लगाया, दो भी है, तो क्या होता है कि दोनों में समानता नहीं आ सकते हो, और दोनों का आप equally treat भी नहीं कर सकते हो, उसे justify नहीं कर पाओगे, तो इस sense में क्या होता है, इस sense में हमें अलग-अलग dimensions देखना होगे, ठीक है, अलग-अलग dimensions से देखना ह होगा कि Equality क्या है अब Equality जो है तो Equality स्रिफ एक dimension से नहीं दिखी जाती है जैसे मैंने आप से कहा कि आप Equality शब्द सुनते से क्या visualize करते हो तो आप बोलोगे सर मेल और female के बीच में inequality होती है तो ऐसा नहीं कि inequality और equality की लड़ाई स्रिफ male और female तक ही है उसको आप दूसरे dimension से देखो ठीक है आप देखो के तो क्या political inequalities भी होती है political inequalities मतलब क्या कि politically कुछ group जो होते हैं वो ज्यादा powerful होते हैं कुछ group नहीं होते हैं किसी को voting rights जिसे पहले slaves को voting right नहीं थे women को voting right नहीं थे male को voting right थे male में भी property male जो थे इनके पास में property थी उनको voting right थे तो equality का concept male female तक नहीं है उससे उपर भी है economic inequality की बात करो तो अमीर और गरीद के बीच में क्या है आ समानता हैं वहां पे समानता की बात की जाना चाहिए तो equality और inequality के multiple dimensions हैं और in multiple dimensions को हम systematically one by one पढ़ते चलेंगे ठीक है पुरा chapter उसी बारे में है तो there are different dimensions of equality equality एक important जैसे जो आप देखोगे आपके chapter के introductory part में जो line लिखी है न कि equality एक ऐसा idea है मतलब जो morally भी हो और politically भी दोनो dimensions important है समझना मतलब नैतिकता भी यह बोलती है कि समानता हो है ठीक है morally अगर आप देखोगे चीजों को तो morally भी equality important value है और साथ ही साथ politically तो ही है ठीक तो उस sense में equality बहुत मज़ाग चाप्टर है बहुत multiple dimensions है और बहुत बढ़ा chapter है ठीक है मैं आपसे वादा करता हूं इस chapter को अच्छे से पढ़ना दिल लगा के पढ़ना तो आपको सा equality matters चाहिए ही क्यों equality ठीक है लड़ रहा है equality की जरुवत क्या आखिर देखो तो equality की जरुवत क्या है वो मैं आपको बताऊंगा ठीक है अब इस chapter में आपको क्या जानने को मिलेगा बहुत सारे fact sheet है मतलब एक जो fact sheet दिये तो इसमें आपको बहुत सारा data जानने को मिलेगा ठ वो globally किस तरह से inequality चाही हुई है अब वो economic inequality की बात कर लो social inequality की political inequality की तो global inequalities क्या है और इंडिया में inequalities की किस तरह से inequality value हुई है तो उसके कुछ data है कुछ facts है महिधार है महिधार तो नहीं है बड़ा कह सकते हैं दिल दुखाने वाले data है लेकिन वो आँख भी खुल देंगे आप कुछ अगर पुरानी आदे ताजा करनी हो तो class 10 में भी मैं आपको बताया था chapter 7 जो था कि किस तरह से democracy में inequality तो exist करती है ठीक है और उन्हीं क्यालिटी को हम अच्छे तरह से यहां पर पढ़ने वाले है ठीक है फिर क्या है अब दिसे यह तो क्या हो जा गई है इक तरह से opening ceremony इन ही टाइप से रहेगा तो इससे आपको और equality के बारे में idea मिलेंगे इन दो topics है फिर यहां से चालू होगा जैसे हमारा topic तो what is equality ठीक है तो equality को आप equality and opportunities के perspective से देखोगे ठीक है उसमें क्या होता है कि आप equality and opportunities के perspective से जब equality को समझने की कोशिश करोगे तो एक नया dimension जो आप होता है तो रात होता है वहाली कहानी है यहां पर भी तो जब हम equality की बात कर रहे है और बात क्यों कर रहे है क्योंकि equality नहीं है जिस इंसान के पास जो चीज़ नहीं होती वह चीज़ की demand करता है बात करता है तो equality नहीं है तो क्या है inequality है तो inequality कुछ तो natural है कुछ social है जैसे मैं तो अभी का अभी ट्रेलर है ठीक है यह ट्रेलर भी यह ट्रीजर है पिच्छर पूरी बागी है मेरे दोस्त आगे ठीक है लेकिन फिर भी आपको थोड़ा थोड़ा इंट्रेड्यूस करवाते चल रहो तो जिसे नैच्रल और सोशल इनीक्वालिटीज की जब बात करते हैं त दोनों हास है ठीक है लेकिन कुछ इनीक्वालिटी तो आप आप सोरी कं्स्ट्रेट करते हो socially कैसे construct करते हो कि लड़कियां घर का काम करेगी लड़के घर का काम नहीं करेंगे अब ये किस किताब में लिखा बताओ ये क्या ये socially constructed inequalities है इनके बारे में भी पढ़ेंगे हम फिर क्या होता equality के तीन dimension मैंने आपको बताया ना equality जो है उसको तीन dimension से देखा जा सकता है equality स्रिफ लड़का लड़की के बीच में समानता तक सीमित नहीं है उससे आप political, social और economic dimensions पे देखना तो political, social, economic dimension पे हम equality को देखेंगे ये chapter अगर कोई ऐसे बच्चे हैं जो 6th class में हैं या फिर कोई ऐसे बच्चे जिन्होंने science ले लेकिन time pass करना था तो video lecture देख रहे हैं तो आप मैं आप से request करूँगा कि आप पूरा देखना क्योंकि ये life को समझाता है ये chapter अपार्ट फॉम देट कि marks आएंगे नहीं आएंगे syllabus में है नहीं है लेकिन इस chapter को पढ़ना जरूर ठीक आपको life के multiple dimensions समझ में आएंगे और मेरा बस चले execution mission बन्जाओं नहीं सब को political theory पढ़वा दूँगा ठीक है चलो तो अब यहाँ पे हम दूसरी चीज़ देकर देखें तो ये तीन dimension देखो गया आप equality के साथ ही साथ में ideologies हाँ जी ये favorite part ideologies जैसे आपने पिछले chapter में क्या पढ़के हो liberalism एक ideology को पढ़के आयो ठीक है और मैंने आपको बताया भी कि ये ideologies आपका base बनाती है तो हम इसमें ideologies और पढ़ेंगे feminism के बारे में पढ़ेंगे Marxism, Liberalism, Socialism के बारे में पढ़ेंगे अभी बच्चों के मैंन में doubt रहता है कि Marxism और Socialism में क्या difference है तो ये जो छोटी छोटी बात हैं मगर मोटी मोटी बात हैं वो सारा सब कुछ हम cover करेंगे इस पूरे के पूरे chapter में अब how can we promote equality अब जब मैंने बताया कि inequalities तो exist करती है तो inequalities को खतम करके हम equality को कैसे promote कर सकते हैं सवाल ये बनता है तो कैसे by establishing formal equality ठीक है equality का e गायब कर दिया ठीक तो यहाँ पे कहा है by establishing formal equality formally आप equality को establish करो और उस तरह से आप क्या कर सकते हैं equality को promote कर सकते हो equality through differential treatment आप differential treatment देके भी equality को establish कर सकते हो differential treatment क्या होता है तो differential treatment में जैसे अगर हम समझें चीजों को differential treatment में reservation देना ठीक है जो deprived है जैसे schedule का schedule tribe के जो लोग है तो उन्हें reservation दे देना यह क्या हो गया equality through differential treatment मतलब अलग-अलग तरह से treat कर रहे हो और equality लाने का तरीका क्या है affirmative action मतलब government को सकारात्मक steps ले ठीक है action ले अब हाँ एक doubt या होगा मन में की दोनों में difference क्या है तो वही वाली बात है ट्रेलर में पूरी कानी थोरी बताई जाती है तो अभी आप जब इन सारे topics को पढ़ोगे systematically एक cd दूसरी cd क्रिश्थोरी ना हो आप की सीधे एकदम चलांग लागे चले जाओगे चट पर ठीक है तो एक एक cd चलते चलेंगे हम और सारी चीज़े systematically समझ में आ जाएगी आया समझ में बच्चो ठीक है matters important topic कैंटम सब्से पहले पिछले वीडियो में हमने आपको एक basic our पता ही थी chapter की chapter केस बारे में है chapter की theme क्या है मतलब equality जो है तो किस तरह का idea है वो मैंने आपको समझाया था मैंने आपको dimensions दिखा दिए वहाँ पर की equality सिर्फ समानता नहीं है उसके multiple dimensions है जिनने हम chapter में subsequently परते जाएंगे तो अगर हम अब बात करते हैं कि why does equality matters सवाल यह आता कि सर बो तो सब ठीक है अपनी जगा है वो हम देखते कि equality क्यों जानना पढ़ना समझना जरूरी है इस चीज़ को समझो तो equality is considered as a important as a powerful moral and political right equality को moral और political right की तरह कैसे दिखा जाता है तो equality को एक ऐसा idea एक ऐसा ideal माना जाता है that has inspired and guided human society for many centuries समानता की जब आप बात करते हो आप तो हर धर्म यही कहता है कि क्या होना चाहिए समानता होना चाहिए हम animals और humans में समानता की बात करते हैं तो इस तरह से हजारों सालों से हम देखें अगर तो human beings जो है human beings are being inspired by the idea of equality जैसे क्या होता है कि आपको मैं कहानी सुना तो चलो history की तो अब जैसे early humans जो रहे होंगे तो जब हम क्या किसकते हैं कि ape से हम क्या हो गए होंगे human being बन गए होंगे तो उस समय पर जब हमने society में रहना चालू होगा ठीक है तो male भी होंगे female भी होंगे जो males थे तो क्या होते गया family as an institution बना male patriarchal society को establish कर दिया गया जहां पर male domination established हो गई ठीक है फिर क्या हो गया कि कुछ लोगों के पास ज्यादा production हो लेगा food grains वगएरा जब हमने खेती करना चालू की होगी तो वो लोग rich होगा एक कुछ लोग poor रहगा है तो ऐसे धीरे धीरे inequality आती चलेगी लेकिन लेकिन हम जब बात करते है living being की तो चाहे वो एक कुता हो चाहे वो कह सकते है गाय हो चाहे वो कह सकते है कि एक share हो हम हर चीज को क्या मानने लगे कि इसमें जाने है तो यह मतलब इस युनिवर्सल अडर्ल फ्रेंचाइज ही हो और इसकारण equality है वो political right तो बाद में आया लेकिन पहले human beings या फिर human origin के साथ में equality important moral idea के रूप में रहा कि समानता है होना चाहिए सब में हर इंसान चाहे वो अमीर हो गरीब हो सब बराबर होना चाहिए जिस जितना जैसा खून अ equality को एक idea consider किया जाता है idea that all human beings have an equal worth regardless of their color, gender, race, or nationality तो अब यह idea जो है या फिर यह जो definition रही है political idea के form में जो definition रही है equality की वो किस तरह से craft की गई है उसे समझो वो इस तरह से craft की गई है कि equality जो होती है तो equality के, देखो equality है इसका मतलब क्या inequality हम equality की बात क्यों कर रहे है क्योंकि कहीं न कहीं inequality exist करती है तो जब अलग अलग जगा पे color के basis पे gender के basis पे race के basis पे nationality के basis पे unjust treatment होने लगा लोगों के बीच में भेदभा होने लगा तब क्या होता है कि thinkers को समझ में आया जैसे आपको तो जब thinkers को समझ में आया कि हमें क्या करना होगा हमें individuals के rights की रक्षा करना होगी और उसके लिए क्या है कि सबसे पहली चीज तो क्या जाएगी कि हमें सभी कोई equal मानना होगा तो equality को political right की तरह कैसे दिखा गया कि सारे individuals जो है irrespective regardless of their color, gender, race, nationality everybody is equal इस point of view से जब दिखा गया तो क्या समझ में है इस point of view से जब दिखा गया तो यह समझ में आया कि equality जो होना चाहिए वो एक political right की रूप में भी होना चाहिए ठीक है तो in the modern period the equality of all human being has been used as a railing slogan तो आज क्या है आज modern period मगर आप जैसे देखोगे तो हर individual को equally treat किया जाए इस एक railing slogan की तरह यूज के जाता ह वोगों में समंता है हूँ वो समंता की बात की जाती है और यह बात ऐसा नहीं है कि रातो रात होने लगी कि रहिधा कि रही है तुछ कहीं पर inequality कहा है वो समझते हम तो जैसे आपको थोड़ा सा फ्लेश बैक में ले जाए तो फ्रेंच revolution जो हुआ तो वहाँ पर फ्रेंच revolution में लोगों ने क्या देखा कि जो तीन स्टेट थे नाइन क्लास से रिकॉल करना first state second state third state तो वहाँ पर क्या था कि जो कह सकते है कि peasants बगरा ये लोग जो थे third state के उन लोगों को बड़ी समस्या है थी ठीक है उनके साथ में क्या हो रहा था unjust treatment हो रहा था तो लोगों ने equality की demand उठा ही वहाँ पर तो फ्रेंच revolution से ही the people revolted against the landed feudal aristocracy and monarchy ठीक है तो जो फ्यूडल aristocracy थी जिन लोगों के पास में पैसा राजा राजा के परिवार से जुड़े हुए जो लोग थे ठीक है तो उन लोगों के अगेंस्ट में लोगों ने क्या किया लोगों ने liberty, equality and fraternity that's it ठीक तो liberty, equality, fraternity यह जो आइडिया निकल के आए ना तो फ्रेंच revolution से आइडिया निकल के आए और लाइफ के हर स्फेर में जुड़े हुए है ठीक equality के लिए जो struggle रहा है तो उसमें फ्रांस तक सिमित नहीं रहा है जिसे अगर आप देखोगे तो in Asia and Africa people demanded for equality people demanded for equality, demand for equality was also raised during anti-colonial liberation struggles अब जिसे आवगर Asia की बात करते हो, Asia में Vietnam हो गया, Asia में India हो गया, तो यह ऐसे देश रहा है जहां पे colonial rule रहा है, ठीक, colonial rule कैसे रहा है कि trade के नाम पे French East India Company पहुच गई वियत नाम में, British East India Company आ गई इंडिया में, इन लोगों ने हमें गुलाम बना लि हमें inferior मानने लगे, मतलब हमारे ही देश और हमें धमका रहे थे, ठीक है, तो उस sense में क्या हो गया कि unequal treatment जब जहां होने लगा, inequality जहां आ गई, तो अब उस inequality के against में लोगों ने demand करी, तो वही है आपे बताया गया कि inequality ऐसा नहीं है कि रातो रात आया हुआ कोई एक idea है, वो हमारी long drawn struggle से निकल किया आया है, ठीक है, तो why does equality matters, तो क्यों माहिन नहीं रखेगी equality यह बताऊ ना, क्योंकि equality क्या है, equality आपको trophy नहीं मिली, equality क्या है, आपने हासिल किया है एक ऐसा idea जो आपने एक लंबे समय तक संदर्स करके पाया है, ठीक है, तो Asia-Africa में जैसे क्या है, demand for equality was also raised during anti-colonial liberation struggles, अब क्या हो गया, अब बोलोगे सर, आजादी मिल गई, ठीक है, बहुत बढ़ी है, ताली बजाओ, मिठाई बाटो, अब क्या है, आजादी मिल गई, तो आप खतम कर देना चीज़ों को यहाँ पर, आया ना समझ में, आजादी मिल गई, चीजों को यहाँ continuously evolve होते रहते हैं, आपको equality colonial struggle से मिली है, हर dimension पे equality नहीं मिली है, कैसे है, तो जिसे अगर आज देखोगा आप, दलित्स हैं, विमेंस जो हैं, तो आज़े आर स्ट्रगलिंग अगेंस इनिक्वारेटी, वो कैसे स्ट्रगल कर रहे हैं, इनिक्वारेटी की, तो आज भी इनिक कर रहे हैं कि equality होना चीए, ठीकें, क्योंकि they are facing marginalization in the society, दलित्स जो है, तो दलित्स क्या कर रहे है, कास्ट के basis पर आप जिसे देखोगा, अपर कास्ट, लोवर कास्ट में society divided है, वहाँ पे inequality एक्जिस्ट करती है, ठीकें, तो क्यों equality matter नहीं करती है, बताओ, why does equality matter, सवाल ये inequality exist करती है, आपने, जैसे colonial struggle जो थी, उसको तो वहाँ पे जो inequalities थी, वो खतम कर दी, french revolution में inequalities खतम हो गई है, लेकिन आप ये दलित्स वाला जो मुद्दा है, कास्ट के issues तो आज भी exist करते हैं, ठीकें, कितना ही पर लिख लो, सारी चीज़ें कर लो, शादी कर्मी की जब बार marginalization face करती है, society का patriarchal nature जो है, खतम थुरी ना हुआ है, society आज भी पुरुष प्रदाहन है, male को ज्यादा favor मिलता है, ठीके, female को इतना favor नहीं मिलता है, तो इस तरह से marginalization तो women भी face कर रही है, inequality तो यहाँ भी है, तो क्यों नहीं माइने रखती है equality, बताओ, तो सवाल मिल रहा है क divide us, equality matters, क्यों परना equality, क्योंकि inequality exist करती बाबू, ठीके, अलग-अलग phase में क्या करती है, inequality exist करती है, अब देखो, अब कुछ लोग constitution लेके आएंगे, कि sir constitution बोल रहा है, अब तो कि inequality खतम कर दो, untouchability हमने बैन कर दिया है, तो untouchability बैन कर देने से untouchability खतम थोरी ना हो गया है, मत equality, हम equality में विश्वास रखते हैं, इसलिए हमने उस idea को constitution में लिखा है, ठीके, हमें fundamental rights दिये, right to equality जैसे जो आपने पढ़ा fundamental rights जो दिये, article बताना मैंने आपको Indian constitution network में बताया कि कौन से article जो है, वो article right to equality से deal करते हैं, बताओ ज़रा comment section में, ठीके, तो equality is widely accepted ideal, which is embodied in the constitution and laws of many countries, सि इंडिया से ही मतलब नहीं है, ठीके, बहुत सारे देशों के सम्विदान में equality को सर्वो पर ही रखा गया है, सबसे उपर रखा गया है, लेकिन उसके बावजूद भी reality क्या है, तो मैं आपसे वही कह रहा हूँ कि by law, या फिर कह सकते हैं, in the books of constitution, in the books of law, ठीके, वो बहुत अच्छी चीजे दिख रही है, कि equality को आपने supreme ideal की तरह consider किया, but what is the reality, ground reality क्या है, क्या सच में equality उस तरह से मिल चुकी है, जिस तरह से constitution में लिखा है, नहीं, ठीके, yet it is inequality rather than equality which is most visible around us, ठीके, heart touching statement है, क्या, कि आप equality को supreme मान रहे हो सारी चीजे है, लेकिन, yet it is inequality rather than equality which is most visible around us, ठीक around us, लेकिन असमानता है, जादा देखने को मिलती है, समानता हों क्या पेक्षा में, कैसे असमानता है देखने को मिलती है, तो एक तरफ आपको society में बहुत luxurious house देखने को मिलेंगे, ऐसे घर देखने को मिलेंगे, कि पूरा का पूरा महला एक घर में रह सकता है, इतने बड़ इस और यहीं चीज़ देखम को आपको ब Stern UK रोगनेल को समेचही के छेए पर बिप और साइब बीड़ आकट यह ते लिएगने को सब्सक्रीर में वैसे जुए होंगे m तो अब यह क्या है यह कहीं constitution लिखाएगा कि इस तरह से luxurious houses और slums होना चाहिए नहीं लिखाएगा ना लेकिन यह exist करते हैं और इस चीज को क्या constitution support करता है नहीं करता है constitution तो equality की बात करता है लेकिन फिर भी ground reality क्या है inequality exist करती है ठीक है तो यहां पर these are the challenges to equality यह challenges है कि आपने by law तो equal कर दिया चीजों को but by practice ground reality क्या है वो unequal है ठीक है तो therefore we face paradox ठीक हमें एक तरह से क्या देखने को मिलता है paradox देखने को मिलता है paradox क्या हो गया तो paradox को ऐसे समझो आप क्या है कि paradox को आप ऐसे समझ लो कि एक इस तरह की situation देखने को मिलती है जो अपने आप में क्या है false है अपने आप में false है मतलब कि जो कहा जा रहा है और जो दिख रहा है दोनों में difference है ठीक है कि almost everyone accepts the ideal of equality equality के idea को equality को ठीक है एक political idea की तरह एक moral idea की तरह हर इंसान accept करता है बात सब करता है equality की ठीक है लेकिन yet almost everywhere we encounter inequalities अभी बताए example में कि हर जगा आपको लेकिन inequality देखने को मिल जाएगी जादा दूर क्यों जाना है आप एक family में ही देख लो तो एक family में जिस तरह से boy को और girl को treat किया जाता है एक परिवार में जैसे लड़के को और लड़की को treat किया जाता है वहीं से inequality जलग जाती है ठीक है exceptions are always there समय बदल रहा है चीज़ें बदल रही है ठीक है बहुत सारी families में अब चीज़ें वैसी रही है लेकिन मैं आपको एक example बता रहा हूँ एक crude example एक rural area का example बता रहा हूँ तो inequality तो exist करती है ठीक है अब जब inequality exist करती है तो हम किस चीज़ की बात करेंगे बताओ हम बात करेंगे कि inequality को कैसे खतम किया जाए अब यह सवाल फिर से पुछता हूँ जवाब मिल गया ठीक है अंदर से जहनकार उठीक है एक बार कहां सर जवाब मिल गया तो जहनकार उठी तो सही उठीए अगये समझ में तो आप यह inequality को अगर देखोगे तो हर सेंस में आपको देखने को मिलेगी जो मिल निखाना येट अर्मोस्ट एवरिवर वी अनकाउंटर inequality तो अनीकुल वेल्थ देखने को मिलेगी आपको अनीकुल अपर्चुनिटीज देखने को मिलेगी कि जो अब इस स्कूल में होगी क्योंकि उसके पास वह required skills होगी ठीक है वो अब क्या होते बच्चे तो क्या होते देखो बता बच्चे एक पौधा होता है छोटा सा उसको आप जिस तरह से पालोगे ठीक है जिस तरह से उसको कह सकते हैं कि कंडिशिव इंवर्मेंट मिलेगा संलाइट मिलेगा आबर प्लैटफॉर्म दोगे तो यह बच्चा क्यों बहतर नहीं करेगा बताओ तो सेंस में इनेक्वेलिटी तो एक्जिस्ट करती है लेकिन सवाल यह आता है कि उस इनेक्वेलिटी को कैसे खत्म किया जा सके आ समनता है समझ्या है वो ठीक है लेकिन हमें समस्या पर इस कुझ यह उठता है कि आप क्यासे इस प्रैटॉक्स उपर आओगए ठीक है शूद वी शुट भी शुट भी मी इनेक्वैलिटी ठीक है भी नहीं आए है चाहिए यह सोचना चाहिए किनेक्वालिटी तो सही है गलत है बिलकुल ओपनली वह ढुनो की गलत हैं उन्हें सम differences है वो ऐसे ही रहना चाहिए women subordinate ही होना चाहिए men superior ही होना चाहिए तो यह क्या inevitable है क्या इसे बदला नहीं जा सकता है बदला जा सकता है हम यह नहीं मुल रहें कि आप women को superior बना दो बागी दोनों को equal platform तो मिलना चाहिए ना rich और poor तो ऐसा नहीं कि rich और poor जो है तो सभी को बराबर एक एक पैसे का हिसाब बराबर होना चाहिए लेकिन सब को minimum standard of living तो मिले ना कम से कम आया समझ में तो वहीं चीज़ है आर दे permanent and inevitable feature of the social life तो नहीं equality कोई permanent नहीं है और socially inevitable भी नहीं हो से बदला जा सकता है equality and dimensions related to it तो equality से बहुत सारे dimension जुड़े है should everyone be treated ठीक है यह slide बनाते है ठीक है फिर video भी बनाते है तो यह गलती करते है बहुत सारी ठीक है अब क्या है should everyone be treated in same way ठीक है how can we make a society equal तो सवाल बहुत सारे आते है equality से जुड़े हो dimension बहुत सारे आते हैं ठीक है तो अब being a political science student आपका काम यही है कि आप सोचो इन सारी सीज़ों पर कि क्या किया जा सकता है कैसे और यह जो topic है na why does equality matters तो मैंने आपको बता है क्योंकि inequality exist करती है अभी नेक्स वीडियो में कुछ facts देखेंगे यह आपने concept देखा कि inequality तो exist करती है सर तो अब इस कारण से equality को पढ़ना जरूरी है अब कुछ facts भी बताऊंगा मैं आपको कैसे inequality exist करती है आया समझ में so this was all about why does equality matter इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले है इस वीडियो में हम पढ़ेंगे global inequalities and economic inequalities in India तो दो issues है global inequalities और economic inequalities इंडिया दोनों को separately deal करने की जगह हम दोनों जो table है जो data है उसे एक सांथ पढ़ने वाले है थोड़ा सा connect करते हैं topic को पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था हमने यह सवाल था एक हमारे सामने पिछले वीडियो में क्या कि why does equality matters तो सवाल का जवाब जाना कि inequality exist करती है इसलिए equality matter करती है आसमानता है तभी हम समानता की बात करते हैं ठीक है अब हमें क्या देखना है अब हमें यह देखना है कि वह आसमानता है जो है जो inequalities है तो वह global level में कैसी है इंडिया में अगर आप जिसे देखो तो इंडिया में कैसी economic inequalities exist करती है वह सारी चीज़े में आपको यहां बताने वाला हूं कुछ facts बताने वाला हूं यह जो competitive के तयारी कर रहे हैं सुनो ठीक है pen तयार रखना आपने जो competitive की तयारी कर रहे हैं आप इरे लिख सकते हो अपने answer में answer writing में आपके answer में अगर आपको वजन बढ़ाना है बिना मिलावट के तो यह वजन बढ़ाने का अच्छा तरीक है मतलब आपके पास में solid facts रहेंगे ठ करती है the richest 50 individuals in world have a combined income greater than that of the poorest 40 crore people मतलब वैसे तो सब कुछ क्या है यहाँ पर data पढ़के भी समझ सकते खुछ से लेकिन मैं आपको एक perspective हो दे दूँगा ठीक है तो उस कारण हम क्या करते है इसको video lecture के format में ले ले बाकी पढ़के भी समझ आ जाएगा आपको time come है तो next video पर combined income greater than that of the poorest 40 crore people जो गरीब 40 crore लोग है हमारे world में ठीक है उनके पास जितना पैसा जितनी wealth है न उतनी सिर्फ 50 लोगों के पास है ठीक है richest 50% के पास में उतनी wealth है मतलब एक तरा जुमें आप 50 लोगों को बिठाओ एक तरा जुमें आप 40 crore लोगों को बिठाओ तब wealth बराबर होगी inequality exist करती है नहीं करती बताओ ठीक फिर क्या है the poorest 40% of world's population receive only 5% of the global income समझे जो गरीब 50 बतलब जो society में अगर आप economic status के हसाब से society का percent wise अगर classification करते हो तो जो नीचे का 40% तजबा है हमारा ठीक है उसके पास में world की मात्र 5% wealth है ठीक है तो यह world की अगर पूरी wealth है तो इतनी 15 किस के पास है है ये 40% population के पास में महीं पर भाई मिलिच तेना प्रसेंट और रिचेस 10% संस्थ मतलब है उपूरे और भी ब्यक्तै फूर appeals का जो 10 % हिस्सा है और कीwelिशन का यह जो इसस फिक्तिया इन हिस्सा है यह मातर दस परसेंड है इतने से लोग लेके करती है ठीक है यहां पर का जाएगा इडवांस इंडस्ट्रियल कंट्रीज मतलब क्या कि जो वेस्टन कंट्रीज हो गई यूरोप की अमेरिका ठीक है तो यह जो कंट्रीज है इस एरिया में वर्ड की पॉपलेशन 25% ही है ठीक है और लेकिन वेल्थ कितनी पता है ओंस 86% आफ दी वर्ल्ड इंडस्ट्री वर्ल्ड की जितनी भी इंडस्ट्री है तो यह 25% लोग 86% इंडस्ट्रीज को ओन करके बैठे हैं अब economic inequalities को समझो कि 25% लोग के पास बेशुमार पैसा है इंडस्ट्रीज है production कर रहे हैं वो पैसा कमा रहे हैं बाकी लोग क्या करेंगे बाकी जो बचे हुए 75 है तो उनके पास अगर जैसे देखोगे proportion में तो 14% इंडस्ट्रीज ही रह गई है ठीक है and consumes 80% of the world's energy और यह 25% लोग जो है तो वल्ड की 80% energy को consume कर ले रहे है एनरजी वेस्ट भी कर रहे है inequality exist करती है जब economic inequalities होती है तो वह economic inequalities लोगों के standard of living में देखने को मिलती है तो आप western country में देख लो हर चीज की समस्या आया समझ में आगे देखो क्या है तो यह मतलब कुछ वह बताया कि the rise of inequality around the world तो 2018 तक अगर आप compare करोगे inequality की से बड़ी है और जैसे रश्या हो गया इंडिया कहा है हमारा यह रहा प्यारा भारत तो यह blue line जो है इंडिया में भी inequality बड़ी है उसे दर्शाएगा इस graph पे ठीक अब आगे और देखते हैं और क्या डेटा है हमारे पास में तो on per capita basis ठीके पर capita basis मतलब क्या individual level पर अगर दिखा जाया है a resident of advanced industrial country consumes at least three times as much water 10 times as much energy 13 times as much iron and steel and 14 times as much paper as someone living in developing countries like India और China यह fact सुनने के बाद में आप आख बबुला जरूर हो गए होंगे क्यों क्योंकि अगर आप जिसे देखोगे ना तो जो advanced industrial countries नॉर्थ अमेरिका और western as much water मतलब इंडिया में हम जितना पानी बचा बचा के फिर भी जो वेस्ट करते हैं हम तो हमसे तीन मुना ज्यादा पानी वेस्ट कर रहे हैं वो लोग ठीक है वो क्या कर रहे है 10 times as much energy तो energy in terms of electricity और यह सारी चीज़े 10 times हमसे ज्यादा वेस्ट कर रहे हैं जो भी कहना है क्या सकतो 13 times as much iron and steel and 14 times as much paper as someone living in developing countries like India and China ठीक है so you might be thinking like यह वेस्टन वर्ल्ड जो है तो वेस्टन वर्ल्ड कुछ इस तरह से react कर रहा है ठीक है बहुत जादा consume कर रहा है water energy resources हर चीज़ का अंतनी कर रहा है वो ठीक मतलब अंतनी छोड़ रहा है कोई ठीक है अब देखो क्या है यह बताता है ना कि किस तरह से western world, eastern world में हम divided है किस तरह से अमीर और गरीब में society divided है अब जब इतनी inequalities है तो why not equality matters सवाल पूछता हो मैं आपसे क्यों equality matter नहीं करती है आगे देखो क्या है the risk of dying from pregnancy related causes is 1 to 18 in Nigeria हर 18 में से एक महिला के जान जाने की risk रहती है कहाँ पे Nigeria में जो African nations है तो इसमें exist करती है medical facilities के दवस में तो बतला वहां महिला है जो है उनकी death हो जाती है और वही पर compare करोगी से western country से तो वह क्या है but 1 is to 8700 समझे रहो देखो 1 is to 18 proportion देखो हर 18 में से एक महिला risk पे रहती है pregnancy के time पे Nigeria में उसकी जान जा सकती है less developing country है या फिर कह सकते least developed countries की category में आता है वही चीज़ अगर आप compare करोगे Canada से तो Canada जो western world है ठीक है तो वहां पे 1 is to 8700 मतलब 8700 महिलाओं में कहीं एक महिला की जान risk पर रहती है pregnancy से death होने की तो आप ये contrasting differences देख सकते हो और समझ सकते हो कि कितनी inequalities exist करती है आया समझ में फिर क्या है the industrial countries of the first world account for nearly अब देखो ये first world के पास इतने resources है लेकिन वो nature को क्या दे रहे है nature को स्रिप pollution दे रहे है और कुछ नहीं दे रहे है तो वही बताया गया the industrial countries of the first world account for nearly two-third of the global emission of carbon dioxide ठीक है carbon dioxide का two-third जो है वो industrial nations जो है वो दे रहा है ठीक है world में इतना भी हो रहा है मनलों कि अगर जैसा हम unit में देखा कि तीन unit अग countries से आता है ठीक है industrial world से आता है ठीक from the combustion of fossil fuels combustion of fossil fuels फिर उसका आदमी का they also account for three-quarter of the emission of sulfur and nitrogen oxide जिसका प्रिनाम क्या होता है acid rain होती जिसका रहन से many industries known for their high rate of population are being shifted from the developed countries to less less developed countries ठीक है और जो countries बहुत जादा pollution कर रही थी तो उनको वहां से भगाया गा western world से तो भाग के कहाई less developed countries में यहां pollution करेंगे यहां के government तो हमें भगा भी ने पाएगी ठीक है तो इस तरह से आप समझ सकते हो inequalities कितनी glaring है ठीक है और यह inequality inequalities जो है तो यह चिंता का विशा है ठीक है इसलिए हम क्या करते है equality को political theory में chapter की तरह पढ़ते हैं अब अगर बात करते हैं ठीक है किस चीज की लास्ट टॉपिक है समझना इसे ठीक है अगर हम बात करते कि इसकी यह तो हो गया global inequalities अब हम बात करते है economic inequalities in India India में क्या स्थीति है सर थोड़ा सा उस पर भी प्रकाश डालो तो जरो देखते census of India held in 2011 about household amenities and assets पतलब जैसे जो घरे लूप योग में जो amenities होती न आपक्या safe drinking water हो गया electricity हो गया तो आप घर में जब रहते हो जंगल में तो रहते हैं आज हम ठीक है घर में जब हम रहते हैं तो यह सारी basic amenities हैं तो इन basic amenities की क्या position है क्या situation है इंडिया में वो बताये गया है census of India held in 2011 about household amenities and assets तो क्या है देखो यह सारे amenities की बात की जाती है electricity connection tap water in the house bathroom in house television scooter moped motorcycle जो भी लेना हो तो इन पेरामिटर्स पर देखा जाए यह basic necessity है तो इसमें से एक दो हटा भी देंगे television नहीं होगा तो भी इंसान जिंदा रह सकता है तो यह बताती है कि इंडिया में क्या situation है ह urban areas में मतलब rural family में electricity connection जो है तो इंडिया के जितने भी rural families ग्राम इनुशेटर है तो गाओं में 55% लोगों के पास है शहर में 93% लोगों के पास है ठीक है यह inequality दर्शा आता है फिर अगर बात करते है टैप water in house tap water in house मतलब क्या है कि नल में जो पानी आता है नल का पानी तो नल होगा कि मतलब एक तरह से कह सकते हैं क्या safe sanitation facilities होगी open defication से free होगा वो गाओं ठीक है या फिर वो शहर तो शहर में तो चलो ठीक है फिर भी proportion 87% लोगों क्या होता है गाओं में 45% लोगों क्या है यह 2011 के census के साब से चीज़े और सुदर गई है आज उस्तिती उतनी बुरी रही है लेकिन फिर भी inequality तो है ना तो यह inequality exist करती है आपे television की बात की जाएं ठीक है कितने बच्चे छोटा भीम देख पाते हैं तो गाओं में सिर्फ 33% और शहर में 77% तो इसके लिए छोटे भीम जैसे react करते हैं शहर के बच्चे अदिखता है ठीक तो don't feel offended बागी में आपको fact बता रहों कि इक्वालिटी जो है यह मतलब यह लाइफ का comfort है ना एक एमिनिटी जो एक household एमिनिटी की category में आ जाता है तो वहां पे क्या इनिक्वालिटी exist करती है फिर क्या है स्कूटर मोपेड मोटर साइकल के अगर बात करते हो तो वह अर्बन फैमिली में 35% लोगों के ह है तो उसमें भी आप क्या देखोगे कि रूरल एरिया में स्थिती स्रिफ 2% और अर्बन एरिया में 10% तो इनिक्वालिटी exist करती है अगर वेस्टन वर्ल्ड से compare करोगे तो सकता है वेस्टन वर्ल्ड में 80% पॉपुलिशन जो है उनका कार जीब वैन हो तो इस तरह से इनि वीडियो से full-fledged way में equality को समझते चलेंगे एक एक करके सारे topics complete करेंगे equality topics से जुड़ा हूँ है जो है वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले है इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is equality हमारा chapter सही मायनों में यहां से start होने वाला है इसका मतलब यह नहीं कि अभी तक जो पढ़क जरूर ही है क्यों क्योंकि inequalities exist करती है बहुत जादा inequalities कैसे exist करती है तो मैंने आपको economic inequalities के बारे में बताया worldwide क्या scenario है इंडिया में क्या situation है वो सारी चीज़े बताई तो आप क्यूंकि inequalities हैं तो उन inequalities को खतम करके equality लाना है असमानता है तो समानता लाना होगी ना जैसे inequalities को overcome करके क्या आएगी? Equality आएगी तो उन inequalities को पढ़ना समझे सा भी बहुत जादा जरूरी है ठीक तो अब यहां समस्टार्ट करते हैं one by one सारे topics को unfold करते जाएंगे what is equality? अब what is equality में अब human nature को अगर समझोगे तो we make distinctions between human beings हम लोगों के बीच में distinction बना देते हैं हम क्या कर लोगों को एक तरह से अलग अलग separate categories में बाढ़ देते हैं हम gender के basis पर male female में बाढ़ देते हैं male को superior बना देते हैं female को inferior बना देते हैं हम on the basis of race बता देते हैं कि इस नसली के लोग सही हैं Aryan race के लोग सही हैं और दूसरी race जैसे आप देखोगे Hitler में क्या किया था? रेस के basis प people were being discriminated, ठीक है? तो जब आप यह distinction ऐसे बनाते हो ठीक है बिनाशरपैर के distinction बनाते हो जिनका कोई तरक नहीं होता है, जिनका कोई logic नहीं होता है, तो उन distinctions के चलते है क्या समझ में आता है, आपको उन distinctions के सामने, आपको सामने समस्य निकल के आती है, कि society में discrimination होने लगता है और वो जो discrimination होता है तो उससे हमें किस चीज़ की feeling आती पता है तो such distinction violate our intuitive understanding of equality तो जो हमारी समझ है equality की कि इस तरह के बिना तरक वाले बिना सरपेर के distinctions करके जो discrimination होरा society में उससे society में equality खतम हो रही है inequality आ रही है आया समझ मैं है तक ठीक है तो inequality आ रही है कि ऐसा discrimination चाहे वो skin color के basis पे हो चाहे वो race के basis पे हो चाहे वो gender के basis पे हो चाहे वो caste के basis पे हो कोई भी ऐसा basis अगर रख रहे हो आप ठीक है कोई भी एक ऐसा criteria रख रहे हो जिसके कोई sir है ना pair है मतलब logical बिल्कुल नहीं है तो वो हमारी understanding जो equality की वो सोचने पर मजबूर करता कि क्या equality exist करती है बड़ा सा cross लगाओ नहीं equality exist नहीं करती इस case में ठीक है मतलब समान नजरों से देखें सभी को same respect दी जाना चाहिए सभी को same considerations दी जाने चाहिए मतलब सभी को हम एक नजर से देखें सभी को एक तरह से तोल आ जाए ठीक है यह equality हाँ सरी definition मतलब कुछ suit करी अभी देखते हैं तो अब हाँ सबको same respect से हो consideration क्यों दे तो सबको same respect हो same consideration हमें common humanity के ground पर देना चाहिए तो उस basis पर discrimination करना सही नहीं होगा सब है तो human being सभी में लाल कार का ही खून है सभी में कह सकते हैं एक ही प्राणे मतलब सभी में एक तरह सी जैसे सब के अंदर जो जान रहती सभी को अगर गर्म लगएगा तो सभी चिलाएंगे ठीक है तो अब जब common humanity के ground पर हमें क्या करना चाहिए इस तरह के betu के distinctions नहीं करना चाहिए क्यों क्योंकि यह हमारी जो समझ एक्वालिटी के उसके अगेंज जाते हैं आगया समझ में अब सवाल ही आता है कि at times government ही लोगों को identical way में treat करती है मतलब government could differences create करती है treatment में जैसे जैसे देखो division of work and function ठीक यह concept को अच्छे से समझना वाई भी बताओंगा मैं उसका कभी कभी क्या होता है इक्वालिटी की definition आपने समझ ली क्या कि everyone is entitled to the same respect and consideration हर इंसान को same respect same consideration मिलना चाहे लेकिन at times we have observed that government itself is treating people in different identical ways जैसे for example प्राइम मिनिस्टर जो है तो प्राइम मिनिस्टर को जिस तरह से treat किया जाएगा जरूरी नहीं कि एक आम इंसान को भी वैसे ही treat किया जाए अब आप वह आम इंसान बोलतेगा मेरी equality हां पर क्या हो गई है वाइलेट हो गई है ठीक है they are not treating me equally आम इंसान बोल सकता है ठीक है इस चीज को inequality नहीं बोलते है इस चीज को inequality नहीं बोलते है ठीक है is inequality good तो अगर inequality नहीं बोलते तो यह क्या सहीं चीज है ठीक है सवाल यह भी आता कि जब इस चीज को inequality नहीं बोलते है तो क्या यह सहीं चीज है कि आप किसी इंसान को identical मतलब हर इंसान को depending on their work ठीक है आप क्य इंजिनियर को भी क्या करवाया जाए उसके सिर पे भी बजन रखा जाए उससे भी वैसा काम करवाया जाए मजदूर को कम्पीटर पे बिठाया जाए ठीक है तो यहां पर लेकिन distinction कर दे रहे हैं ठीक तो यह distinction क्या inequality हुआ ठीक है और अगर इस तरह की inequality society में है तो इसका मतलब inequality अच्छी है फिर अमीर गरीब में भी होने दो मेल फीमेल में भी होने दो ठीक है इस तरह से आप सोच सकते हो तो देखो क्या है नैसेसरी लगते हैं जरूरी लगते हैं कभी-कभी क्यों कैसे कहां अब कहानी समझो देखो यह क्या हो रहा है यह यह यहां पर आप जो कह सकते हैं कि लोगों को वैन्य आट्रीटिंग पीपल इन डिफरेंट वे ठीक है हम यहां पर क्या कह रहे हैं कि हर इंसान जो है प्राइम मिनिस्टर का पॉजिशन उनका फंक्शन अलग है तो उस हिसाब से उन्हें अलग तरह से ट्रीटमेंट मिलना चाहिए क्यों कि वह उनके कह सकते वर्क प्रोफाइल पे डिपेंड करता है यह वह देश के लिए क्या कर रहे हैं उस हिसाब से उनने जैट प्लस सिक् देखने को मिलता है यह नेससरी हो जाता है तो यह आया ना समझ में आप को आपको है पे not all kinds of inequalities are good लें अपने आप में सही नहीं होती है तो यह सवाल पुछाता है कि is inequality good तो inequality सही नहीं होती है लेकिन आप जब लोगों को डिफेंट वे में treat करते हो ठीक है डिपेंडिंग ऑ नहीं होती है ठीक है some inequalities may seem unjust कुछ inequalities जो होती है वो unjust होती है अब यहां पर एक शब्द ध्यान रख लो inequalities which can be justified ठीक है are just inequalities which cannot be justified are unjust ठीक है justified मतलब आप इसका explanation दे सकते हो जैसे for example हम आपको बताते हैं जैसे आपने वही बताया मैंने आपको प्राइम मिनिस्टर को अलग powers है प्राइम मिनिस्टर के आज जो बाजू जो उनको facilities मिल रही वो अलग है ठीक है common man को अलग है तो अब यह जो inequalities देखने को मिल रही है आपको यह justify की जा सकती क्योंकि यह जो इनसाने पी फॉर प्राइम मिनिस्टर इनकी powers इनकी responsibilities इनकी functions जो है वो एक अलग level पे है इसके लिए अलग treatment मिल रहा है common man की power function और responsibilities अलग level पे है उनकी family तक responsibility होती तो उस कारण से उनने treatment अलग मिल रहा है यह justify कर सकते हो आप लेकिन जो inequalities को justified नहीं किया inequality क्या है इस तरह की inequality unjust है यह सही नहीं होती है तो not all kinds of inequalities are good ठीक है some inequalities may seem unjust for example child born in poor family what is his her fault in it अगर कोई गरीब परिवार में पैदा हुआ तो उसमें उसकी गलती नहीं है ठीक है उसे आप अगर unjust तरह से in equal way में treat करोगे तो वो क्या हो जाएगा वो inequality कहलाएगी बहुत बड़ी inequality कहलाएगी आगे समझ में तो देखो equality के dimension दिखा रहों में no doubt equality में आप जब बात करते तो everyone is entitled to everyone is entitled to the same respect and consideration हर हर इंसान को सेम नजरों से दिखा जाना चाहिए when it comes to his dignity is self respect लेकिन अब हर individual के power function अलग होते है तो उस हिसाब से क्या होता है कभी कभी depending on the nature of work and function difference of treatment can be observed and can be given by government also लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि inequality सही होती क्यों क्योंकि जो inequalities unjust होती है उन्हें कहीं से कहीं तक support नहीं किया जाना चाहिए वो inequalities के against में equality के लिए आवाज उठाई जाना चाहिए ठीक है अभी आपकी condition कुछ ऐसे होगी सर्यार confuse मत करो कभी बोलतो inequality नहीं होना चाहिए कभी बोलतो inequality होना चाहिए तो फिर से एक बार समझो कि inequality जो justified है ठीक है वो it is not our differences that divides us it's our inability to celebrate them हम उन differences को enjoy नहीं कर पाते इस का रण हम divide हो जाते है वागि differences तो होना चाहिए diversity जो होगी तभी तो life में अलग-अलग color दिखने को मिलेंगे आया ना समझ में तो उस तरह से कहा है कि some inequalities may seem may seem just जैसे sorry may seem unjust ठीक है और उन्हें हमें क्या करना चाहिए neglect करना चाहिए अब देखो सवाल ही आता है कि which distinctions and differences are acceptable and which are not मतलब वही वाली बाद आगी क्या unjust होटा है क्या unjust नहीं होता है ठीक है तो कौन से distinctions कौन से differences accept किया जाना चाहिए कौन से नहीं किया जाना चाहिए तो देखो inequalities जो होती, inequalities on the basis of gender, religion, race, caste यह बे तुकी है मतलब इनके पीछे कोई तर्क नहीं है तो इस तरह की inequalities को आप reject करोगे ठीक है जो inequalities किस चीज़ पर बेज जो होती चीज़े का जो आम नागरिक है उसके बीच में और आपके बीच में differences होंगे आपकी जो facilities आपको जो treatment मिलेगा वैसा उसको नहीं मिलेगा treatment ठीक है लेकिन क्या इस तरह के difference को आप inequality कहोगे नहीं क्यों क्योंकि आपके ambition आपके goal के हिसाब से आप वहाँ पे हो और एक इंसा न कोई sportsman मन जाएगा कोई politician मन जाएगा ठीक है कोई अपनी दुकान पर बैठेगा तो इसका मतलब यह नहीं कि आपके बीच में inequality हो गई है आया समझ में वह जो differences है those differences depend on your ambition and goals तो उस तरह के जो differences उस तरह के जो distinctions है वह acceptable है ठीक है और कौन से नहीं acceptable होते है जैसे inequality जो बेज होती कि इस पर gender religion race caste पर वह acceptable नहीं होते है आया ना समझ में concept clear होना चाहिए ठीक है आँखों में सितारे जमकना चाहिए इस तरह से कि हाँ सर आ गया समझ में ठीक है तो inequality के आपने आप में गलत है और equality क्या होती है जब आप हर इंसान को equal consideration दे रहे हो equal respect दे रहे हो differences exist there, differences of treatment में appear acceptable, यह acceptable लगते हैं तो वो differences जो होते है वो inequality नहीं कहलाते है और हर inequality सही नहीं होती है, inequality जो just होती है उस inequality को कहीं से कहीं तक accept नहीं की जाना चाहिए तो ऐसी inequalities जो gender, religion, caste, इन सारी चीज़ों पर बेज़ रहती है वो accept नहीं की जाना चाहिए और ऐसी inequalities जो ambition और goal के basis originate होती है, वो acceptable होती ही society में, तो confusion खतम करो, definition अच्छे से समझ के जाओ, ठीक है, क्या है, the commitment to the ideal of equality does not imply the elimination of all form of differences, हर तरह का difference in equality नहीं होता है, ठीक है, और जब आप equality के idea की towards committed हो, तो इसका मतले भी नहीं कि आपके society में differences नहीं होंगे, ambition और goal के हिसाब से differences होंगे, ठीक है, त it does not imply the elimination of all forms of differences, it merely suggests, it merely suggests that the treatment we receive and the opportunities we enjoy, ठीक है, must not be predefined by birth और social circumstances, ठीक है, what a classical definition, ठीक है, मजदार definition है, आगे नहीं समझ में कि differences होंगे equality की जब आप बात करोगे, लेकिन आपको किसीज पर ध्यान देना है, कि differences जो हों, वो pre-determined ना हो by the basis of birth और social circumstances, ठीक है, वो male है, female है, इस current differences है, वो नहीं होना चाहिए, वो गरीब है, अमीर है, इस current differences नहीं होना चाहिए, हाँ, वो engineer है, वो doctor है, वो carpenter है, या फिर वो कह सकते हैं कि barber है, वो कुछ भी हो, तो वो उनके ambition, उनके goal के हिसाब से differences आया है, ठीक है, तो वो differences acceptable, वो inequality का मतलब, उ आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, equality of opportunities, topic important है, अच्छे से समझना, पिछले वीडियो में मैं आपको क्या बताया, what is equality, तो मतलब हमारी picture clear हो गई है, वहापे कि equality का मतलब क्या होता है, आपने ये समझ लिया कि equality का मतलब ये होता है कि inequality exist कर सक सकती है, confused, ठीक है, अभी और clarity पिलाते हैं इसको देखो, तो ये जो topic है ना, इसको समझो, equality का मतलब ये होता है कि equality of opportunity होना चाहिए, अब उस equal platform को, opportunity के equal platform को जहां पे equality है, उसे use करने के बाद में हर इंसान अलग-अलग मंजिर पर पहुँच जाएगा, तो वो मंजिले लिखने में unequal लगेगी, ठीक है, लेकिन वो inequality नहीं कहलाएगी, अभी आपका चेहरा कुछ तो भी confusion में हो गया होगा थोड़ा सा, ठीक है, तो इसे और clarity पिलाते हैं चलो, ठीक, आपने जिसे freedom chapter पढ़ा था, ठीक है थोड़ा सा मैं आपको connect करवाता हूँ, तो freedom में आपने आपको develop कर लो, तो वैसे ही equality का मतलब यह नहीं कि सब एकदम बराबर होना चाहिए, ठीक है, सब की height एकदम बराबर होना चाहिए, कोई ऊपर चोटा बड़ा हो गया, तो जो बड़ा रहेगा उसको 2 इंच नीचे से काटो, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता है, equality का मतलब ही य same rights and opportunities, to develop their skills, ठीक है, यह word, to develop their skills and talents, and to pursue their goals and ambitions, equality का मतलब यह होता है कि, all human beings should be entitled to same rights and opportunities, अधिकार जो है, आपको, ठीक है, और आपकी class में जो top करने वाला है, दोनों के पास में equality, freedom, सब कुछ बराबर है, वो top कर गया, आप क्यों नहीं करके पाए, क्योंकि, he or she has developed their skills, ठीक है, their skills and talents, and to pursue their goals and ambitions, तो उन्होंने क्या करा, कि अपने skills, अपने talent पर बहुत बहतर तरीके से काम किया, तो वो succeed हो गए, ठीक, अब आप इसे बोलोगे, inequality, inequality सर उसने महनत क्यों करी, वो जादा क्यों पड़ा, ठीक है, उसके number काट हो, तो यह सहीं नहीं है, justified ही नहीं है, आगे सम करने के बाद कोई आगे कोई पीछे रहेगा, तो इसका मतलब यह नहीं कि वो inequality है, clear हो गया, तो people may differ with regard to their choice and preferences, जैसे for example, equality of opportunity में क्या होगा, कि हर बच्चे को class 12 तक वैसा ही पढ़ाया जाएगा, जैसा आपके बाजुवाले को पढ़ाया जारा, जैसा आपके पीछे वाले क ट्वेल्थ के बाद में आप तैय कर लेते हो कि आपको lawyer बनना है, आपको krikkator बनना है, आपको doctor बनना है, आपको क्या बनना है वो आप तैय कर लेते हो, ठीक है, तो इस sense में क्या होता है, education जो होता है, तो education में जैसे आप दिखोगे biochemistry, humanities अलग अलग stream लेते हैं बच्चे, इसका मदलने कि सब second हो गई है उपर ह roaring कर दीने कि नहीं करती ना यहां पे कया देखने को मिल रहा है कि सबकी चोइस सबकी प्रिफेन्स अलग एंन अकट जैसे बनी जाथ है आप अपनी चॉइस इस अपनी preferences के हिसाब से आप अपने skill और अपने talent को कितना develop कर पायों उस पर depend करता है आये ना समझ में तो this does not amount to inequalities यह inequalities का मतलब नहीं हो इसका मतलब inequalities नहीं होता है ऐसा जो differences देखने को मिलते हैं ठीक तो आये ना समझ में equality of opportunity क्या है मतलब equality opportunities में होना चाहिए उसके बाद में आप उन opportunities को कैसे इस्तेमाल करते हो वो तोटली आप पर depend करता है और उन opportunities को इस्तेमाल करने का कोई आगे कोई पीछे रह जाता है सब अलग-अलग हो जाते हैं कर सब के इसमें differences दिखते हैं तो वो inequality नहीं कहलाता है simple सी चीज़ clear है तो it is not the lack of equality of status or wealth or privilege that is significant ठीक है but the inequalities in people's access to such basic goods as education, healthcare, safe housing that make for an unequal and unjust society माहिने क्या रखता है माहिने ये नहीं रखता कि किसका status कैसा है किसकी wealth किसके पास कितनी है किसके पास wealth जादा है तो हम हो अल्ला करने लगे उसके घर के सामने जाके खड़ोगे कि ये दो को inequality exist करती है ऐसे कैसे समाज विक्सित होगा सब ये क्या है ये सब गलत है क्यों क्योंकि बात inequality की कहां पर आएगी जब लोगों के पास में जो basic goods education healthcare ये चीज़ें इन चीजों की ये एक्सस नहीं होगी ना तब क्या होगा तब जाके हम कहेंगी कि यहां society inequality exist करती है अगर सब को common platform मिल जाएगा ठीक है एक कॉम जैसे अब क्या होता है कोई पीछे निकल जाता है और एक जीतता है दूसरा नहीं जीत पाता है तो जो नहीं जीते वो क्या चिल्ला चॉट करेंगे कि नहीं inequality inequality है अगर हां यहां पर यह इंसान को यहां से दोड़ाते है अपन ठीक है तो inequality exist करती ठीक है तो यह जो बेसिक्स है बेसिक्स पर अगर आप क्या कर रहे हो कह सकते हैं किसी प्रकार की unjust rules है या फिर कह सकते हैं discrimination है तो inequality गहलाएगी लेकिन equality क्या होता है बस equality of opportunity पर डिपंड करता है उस opportunity को कैसा यूज कर रहे हैं उसके बाद में जो रिजल्ट आ रहा है तो उसको आप inequality के माप दंड पर नहीं आप होगे आगे ना समझ में उस parameter पर नहीं आप सकते हो अब क्लियर है तो equality of opportunities मैंने आपको समझाया आई होप आप connect कर पायो relate कर पायो तो इक्वैलिटी की definition आपने समझी और equality की definition में एक basic ingredient जो होता है वो होता equality of opportunities अब next video में आपको जानने को मिलेगा कि कुछ natural inequalities होती है कुछ social inequalities अब 2 मिनिट के लिए आप सोचो कि कौन सी inequality सही होती है कौन सी society में किस मायने में आपको देखने को मिलती है इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले है इस वीडियो में पढ़ेंगे natural and social inequalities के बारे में topic को अच्छे से समझना connect करना आप कहोगे सर हर वीडियो में यही बोलते हो तो बच्चों हर वीडियो में करना भी यही होता है कि आपको पहले topic को connect करना है अभी तक हमने क्या पढ़ा है तो equality की definition के अलग-अलग dimensions है ठीक differences का मतलब inequality नहीं होता है differences depending on work and function are justified लेकिन वो differences जो justified नहीं है unjust है वो inequality का form ले लेते हैं ठीक तो अब यहां पर जैसे आप देखो कि तो society में क्या है कि कोई doctor भी है कोई lawyer है कोई क्रिकेटर है तो इसका मतलब यह नहीं कि society में inequality भरी पड़ी है यह तो क्या है उनके goals और ambition के हसाब से अलग-अलग position पर आ गए that would not account to inequality आगया समझ में यहां तक अब आगे देखो आगे की कहानी क्या है आगे की कहानी यह है तो जो मतलब कह सकते हैं political scientist है वो क्या करते हैं पहले initially क्या किया जाता था initially inequalities को natural or social inequalities की category में बाट दिया जाता देखो मैं आपको topic की starting में इबादा दे रहा हूं कि पहले यह classification चलता था कि कुछ inequalities natural inequalities होती है और कुछ inequalities social inequalities होती है तो अब क्या चलता है sir अब यह video के last में आपको पता चलेगा कि अब यह जो differentiation यह उतना acceptable नहीं है लेकिन इसे पढ़ो समझो इस differentiation के dimensions को देखो clear हो गया यहां तक ठीक है आगे बढ़ते हैं देखो तो what do you understand by natural and social simple सा शब्दे nursery class में नहीं first class में भी पूछेंगे आपसे तो आपको थूआ समझ में आ जाएगा नेचरलल मतलब केंऄपि प्राकरतिक तो कुछ असामांतायं प्राकरतिक रूप से आती हैं जैसे कि कोई लड़का और कोई लड़की थे हिए तो रड़की लड़की क्यों है क्यों क्योंकि लड़की पैदे हुई थी ठीक है तो यह नेचरलल differences हो गए अब अगर बात करते हो social differences की तो social differences क्या होते हैं जो हम समाज में construct करते हैं हम क्या बोलते हैं कि men are superior than women तो यह क्या हो गए यह socially constructed inequalities हैं ऐसा कहां किस book में लिखा है कि men जो है वो ज्यादा intellectually capable होंगे as compared to women ठीक है तो अब आप उसको क्या करते हो यह आपने society में बना दिया difference यह आपने डिफरेंस बना दिया कि pink color लड़कियों के लिए रहेगा और गन जो रहेगी लड़कों के लिए रहेगा ऐसा कहीं पर exist नहीं करता था ना यह हमने क्या किया है तो यह socially constructed inequalities हैं आगे समझ में तो आपको मैंने natural और social difference बता है कि जो प्राक्रतिक है और जो सामाजिक है और उसी हिसाब चे क्या है same is for similarly there are some natural inequalities and some socially produced inequalities concept था समझा दिया दो मिट में अब पढ़ा दो बस तो natural inequalities क्या है natural inequalities are result of different capabilities and talents of a person different capabilities and talents of a person मतलब जैसे male और female में distinction होता है वो naturally होता है तो अब क्या हो गया हो गया natural difference का या फिर से natural inequality कहलो आप आगे इसका dimension और दिखाऊंगा फिर आप इस देख लो क्या है कि कोई क्या कह सकते है visually impaired है ठीक है कोई पैदा ही ऐसा हो था ने तरहिन ठीक है और किसी के people are born and cannot be altered तो यह ऐसी चीज़ें जिससे जिने अल्टर नहीं किया जा सकता है ठीक example में मैंने आपको बहुत सारे example दे दिए कि मानलो कोई handicap है ठीक है अगर किसी के कोई अंग नहीं है जैसे कि किसी का हाथ नहीं है पैर नहीं है तो वह कह सकते हैं कि capabilities कहलो या फिर नेचरली कह सकते हैं कि उन disabilities के साथ पैदे हुए और उस कारण से वो क्या है कि आम जो समाज है आम इंसान जो रहता है उससे अलग है ठीक है तो inequality exist करती है यह natural inequality होगी यह अब दूसरा क्या है socially produced inequalities समझना हां तो these are the consequences of inequalities of opportunity or the exploitation of some group in a society by other मतलब क्या है कि ऐसी inequalities जो socially produced है socially produced है मतलब क्या है जैसे हम देखेंगे समझना एक example अच्छा और देता हूँ कि एक अमीर है और गरीब है अब क्या है तो लोग यह सोच रहे हैं कि चोरी हुई है तो चोरी हुई है तो किसने की होगी गरीब निकी होगी तो हम यह क्या मानके चल रहे हैं सुसाइटी ऐसा मान रही कि गरीब है तो चोरी करेगा वो ठीक है तो वो inequalities अब हुआ नहीं होगा लेकिन हम क्या presume कर ले रहे हैं इसने चोरी करी होगी क्यों क्योंकि यह ऐसी inequality आपने construct कर ली है जो society ने सोचा और बनाया जैसे male और female का है कि हम क्या मानके चलते हैं कि naturally male जो है तो male male जो होते है masculine होते हैं ठीक है पैदा हुआ है male body में तो वो क्या होगा masculine होगा उसके अंदर physical capabilities ज्यादा होगी as compared to female इसका मतलब यह नहीं कि male हर मामलों में superior होगा जैसे आपकी book में जो बहुत अच्छा है cartoon दिया है क्या cartoon दिया है कि male are more masculine than female therefore therefore they are superior ठीक है वो जो बच्चा है लड़का वो इसा वोलता है लेकिन फिर फिमेल बच्ची जो है वो के argument देती है कि class में तो हमेशन में first आती हो तो फिर superior तुम कैसे बन गए ठीक है तो सिर्फ masculinity से कोई superior नहीं हो जाता है ना वो चीज यहां पर दर्शाइग गई है तो यह जो लेकिन हम society तो यही मान के चलती है कि patriarchal society है male जो है वो dominate करेंगे तो some inequalities are the consequences of some inequalities are the consequences of the opportunity or the exploitation of some group in a society by others आया समझ में ठीक है तो it is created by society value of society are reflected और इस तरह की जो socially produced inequalities होती है तो यह society के दोबारा बनाई जाती है और इन inequalities में क्या होता है society की value जो होती ही वो आपके सामने दर्शाइग जाती है society की value कैसे दर्शाइग जाती है उसका सबसे अच्छा example है patriarchal society patriarchal society क्या होता है 10 में पढ़ क्या हो मतलब एक ऐसा समाज जहां पर पुरुष प्रधान माना जाता है मतलब हम क्या मानके चलते है कि society में में कौन रहेगा मुख्या कौन रहेगा परिवार का male रहना चाहिए ठीक है ऐसा क्यों हो है क्योंकि society ने वो construct बना दिया ठीक है और social inequalities में या फिर natural और socially produced inequalities में अब आते हैं में मुद्दे पर में मुद्दा क्या है हमारा देखो तो the distinction natural and social help us to distinguish between acceptable and unfair inequalities ठीक है अब जैसे हमने आपको पिछले वीडियो में क्या बताया था कि कुछ inequalities acceptable होती है और कुछ inequalities acceptable नहीं होती है तो आप क्या बोर दिया उने क्या श्राण टीसन कर दिया कि आर्मी में जो इंसान जाएगा उसको मतलब पुरे दोनों हाथ पैर पूरा सरीर से मतलब कह सकते हैं संपन होना चाहिए पूरे सरीर से अपने तो आप क्या होता है कि यह distinction समझ में आता है तो हम क्या कह सकते हैं कि यह अपने पूल दिया कि वह क्या कि आप लोगर कास्ट का इसको आर्मी मत पहुचाओ तो यह क्या है यह अनफेर लग रहा है क्योंकि उससे उसका कुछ इसके भी हाथ पैर बंदुग वह भी चला सकता है तो इस तरह से क्या है इस तरह से यह जो आर्गुमेंट है तो यह अनफेर लगेगा अगर आप इस क्लासिफिकेशन के हिसाब से समझेंगे तो पहले यह चलता था ठीक है लेकिन अब फिर क्या हुआ कि ओवर दी प्रियों टाइम लोगों को समझ में आया कि कभी-कभी नैच्रल क्लासिफिकेशन को ठीक है यह जो नैच्रल इनिक्वैलिटीज है इनको क्या किया जाता है मौडिफाइड वे में भी यूज किया जाता है फॉर एक्जाम्पल देखो बट इस नौट ऑल्वेस क्लियर और सेल्फ एविडेंट ठीक डिबेट समझना डिबेट क्या है कि यह और सोशल इनिक्वैलिटीज के बीच में तो एक टाइम्स इस डिस्टिंशन है एक्सेटेवल और अनफेर इनिक्वैलिटीज मदद करी हमने जैसे मैं आपको एक्जाम्पल बताया आर्मी में जाने वाले का ठीक है लेकिन क्या होता कभी-कभी यह जो डिस्टिंशन है कुड बी जस्टिफाइड बिकॉस फॉर लॉंग विमें वे डिस्क्राइब ऐस दी वीकर सेक्स आया समझ में यह विमें को इक्वल राइट्स नहीं दिये गाए ठीक है पॉलिटिकल राइट पीच से देखो के तो बहुत लेक्ट दिना चालू किया फ्रांस की बात करो जा विमें एक्वल राइट कुड बी जस्टिफाइड विकॉस फॉर लॉंग विमें वर डिस्क्राइब अस दी वीकर सेक्स अब विमें को नेच्रल निक्वालिटिज के नाम पर क्या किया गया राइट्स तक डिनाय किया गया अब यह बात आपकी मांनते है देखो क्या है कि म मस्कृलिणिटी जो है वो मेल में है फीमेल में नहीक है इसके चलते क्या होता है कि कछ मतलब कुछ ऐसे डाइंचिंस अजहां पर विमें को क्या किया गया कुछ काम करने से रोग दिया गया जैसे प्वर एग्जामपल इनिशली क्या होता था इनिश्ली जिसे देखेंगे जो सेना विना होती तो इसमें women को नहीं जाने दिया जाता था ठीक है? ऐसा माना जाता था masculinity male के पास है ठीक है? वो समझ आता है लेकिन फिर क्या होता है आपने बोल दिया कि women को घर में ही रहके काम करना पड़ेगा ठीक है? बहर के काम male करेंगे तो अब क्या होता है जिसे एक layer के उपर दूसरी layer, दूसरी layer के उपर तीसरी layer तो इस तरह से discrimination जो बढ़ता चले गया और discrimination कहा तक आ गया तो public life में बोलने का हग भी नहीं होगा women को जिसे आप hardcore patriarchal society को अगर समझोगे तो वहापे क्या है women को public life में बोलने भी नहीं दिया जाएगा फिर voting right तो बोल देंगे कि नहीं नहीं, women तो weaker sex है तो weaker sex के चलते क्या है कि शायद इनका धिमाग भी कमजोर होगा तो इन हम voting right भी नहीं दिते है आयना समझ में, तो किस तरह से चीजों को manipulate किया गया, तो अब आप मुझे बताओ कि यह जो natural inequalities है depending on the sex, ठीके, are these natural inequalities justifying the discrimination which women are facing in the society, ठीके एक बड़ा सा no, ठीके नहीं, क्यों, क्योंकि आप natural inequalities के नाम पे क्या करते चले जा रहे हैं, बहुत सारे rights उने deny कर दे रहे, same case कहां प because black people in Africa were considered of less intelligence by their colonial masters, क्या हुआ कि Europeans जो थे, कहानी समझ न अच्छे हैं, कहानी समझ तो आपको pattern समझ में आगा कि कैसे colonization हुआ है, इंडिया का भी colonization ऐसे ही हुआ है, कि जैसे आप देखोगे कि जो 14th, 15th century का आस पास का time रहा, तो वहाँ पर उस समय पर Europe में रहने सा आया, industrialization आ गया लगया ठीक है, scientific discoveries होने लगी, लोगों ने वो जो dark age वाला time period था, चर्च वर्स से उपर उठके आ के क्या करने लगे, science के हिसाप से सोचने लगे, लेकिन जो दूसरी societies थी, जैसे African society, Eastern society, जिसमें इंडिया, चाइन ये साब आ गया, तो ये लोग अभी भी थोड़ का फाइदा उठाया, ठीक है, तो ये एफरिका में चले गए, इंडिया में चले गए, और यहां पे इनोंने colonies बना ली, ठीक है, और colonies बना तो अब क्योंकि वो scientifically, technologically developed थे, और हम लोग developed नहीं थे scientifically, technologically, ठीक है, तो उसके चलते वो क्या बोलने लगे, कि ये तो least developed है, ठीक है इनका intelligence level भी हमसे कमजोर है, अब क्या हो देखो, तो ये क्या हो रहा है, अब वो बोल क्या रहा है, कि naturally Africans के अंदर, Indians के अंदर दिमाग कम है, कौन बोल रहा है ऐसा, Europeans बोल रहे है, और इस natural inequality का हवाला देते हुए, वो क्या करने लगे, slavery जैसे institution को चलाने लगे, आया ना तो वही चीज़ यहां पर बताए गई है कि institutions like slavery are being justified because black people in Africa were considered of less intelligence by their colonial masters, तो ये जो natural inequalities exist करती है, यहां पर बताऊ आप एक मिनिट के लिए, are these natural inequalities justified, ठीके, और they justify the discrimination, तो नहीं यहां पर भी बड़ा सनो लिखोगे, आगे नहीं समझ में, तो ये जो classification रहा, inequalities का, ठीके, to help us to distinguish between acceptable and unfair inequalities, यह क्या रहा, यह clear and self-evident नहीं रहा, क्योंकि वह natural inequalities के नाम पे कुछ भी हो रहा था, ठीके, कुछ भी हो रहा था, gender wise, कुछ भी हो रहा था, race wise, skin color के हिसाब से discrimination होते चला आ रहा था, ठीके, तो इसके चलते का, इसके चलते हमें आज समझ में आया, कि यह जो distinction है, यह ग starting में ऐसा किया ही क्यों गया होगा, क्यों Africans को less intelligent माना गया होगा, ठीके, तो सवाल यहां पे आता है कि वो initial point जो रहा वहां पे ऐसा क्यों accept किया होगा society ने, कि women जो है तो वो क्या intellectually inferior men से, तो इस तरह से society माना ही क्यों होगा, चलो उस debate को समझते जा रहा, तो, such distinctions are accepted made by society for the difference of power between people and nations, rather than based on their inborn characteristic, line पढ़ने में confusing लगी है, तो उसको समझो, 4 बार पढ़ो, 10 बार पढ़ो, लेकिन अच्छे से समझो, ठीके, क्यों initially society ने accept कर लिया होगा, या फिर क्यों इस तरह का, जो जैसे natural inequalities के नाम पे, जो natural inequalities सिरिफ masculinity तक सीमित थी, उसको voting right और कह सकते है, फिर women को inferior मानना है, इतना बड़ा चला के क्यों बता दिया गया, तो उसके पीछे का कारण यह है, यह जो distinction मनाय गया था, natural का, और social का, ठीके, तो such distinctions are accepted or made by society for the difference of power between people and nations, ठीके, difference of power between people मतलब क्या है, कि अब society में कौन रहता है, male और female रहते है, ठीके, तो male और female रहते है, तो male जो थे, तो male उने सोचा क्या, कि female के उपर power हमारी रहना चाहिए, तो अपने आपको powerful शो करने के उन्होंने उस natural inequality का हवाला देते हुए क्या कर दिया, social inequality भी थोप दी, voting right भी नहीं दिये, यह मान लिया कि women intellectually भी inferior है, women को क्या करना होगा, घर में ही रहना होगा, economically भी उन्हें हमारे पर dependent रहना होगा, तो वो layer के उपर layer चड़ती चले गई, आये ना समझ में, तो इस तरह से women क्या होते चलेगी, दबती चले गई, वही चीज़ अगर आप जिसे देखो गें, तो यह differences, यह distinctions क्यों बनाये जाते हैं, for the differences of power between nations, अब Europeans क्या चाहते थे, कि उन्हें colonies मिलें ताक से Europeans को फाइदा मिल सके, उस तरीके से देखा गया, और उन्हेंने क्या बोल दिया, उस चीज़ को natural inequality का हवाला देते हुए, हमारे उपर थोप दिया, तो यह कहानी जो रही है, यह कहानी जो रही है, तो मैंने आपको बताई कि कैसे, जो natural inequality और social inequality, socially produced inequality जो है, वो क्या है, वो तो वैसी ही रहेगी, वो तो alterable ही नहीं है, ठीक है, मतलब unalterable है, अगर ऐसा कहा जाता तो ऐसा नहीं है, तो यहाँ पर एक argument और समझो क्या, कि inequality due to natural differences are unalterable, ठीक है, यह माना जाता है, कि जो inequality जिसे आप कोई male पैदा हुआ, तो male ही रहेगा, कोई female पैदा हुई है, तो female ही लेकिन science इतना develop हो गया, कि उसके हाथ लगाया जा सकते हैं, तो जो natural inequalities है, वो तो खतन भी की जा सकती है, आया ना समझ में, तो इसके चलते क्या है, कि inequality due to natural differences are unalterable, जो पहले माना जाता था, अब वैसा नहीं है, advancement in medical science, ठीक है, and technologies have helped many disabled to come at level playing ground, जैसे क्या है, जैसे for example बता दो कि कोई disabled था किस चीज़ से, कि उनकी fingers नहीं थी, या फिर कोई disabled था, कि disabled था कि एक हाथ ही नहीं था, लेकिन artificial limbs लगा कि उन्हें भी हाथ दे दिया जाता है, तो वो उसी मायने में देखा जाने लगा वो इस इंसान को कि जैसे जिसके पास हाथ है, दोनों पैदा होते से हाथ क्या कह सकते हैं कि operations के through sex भी transfer कर लेते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है, जो पहले हवाला दिया जाता था natural inequality का, अब वो क्या होते चले गई है, वो reduce होते चले गई, क्यों, क्योंकि आप जैसे देखोगे, तो artificial limbs, wheelchairs, computers, इंसारी चीज़ों के मदद से, आप हम reduce कर सकते हैं clear हो आई ये, जैसे Stephen Hawkins का यहाँ पर example दिया गया है, तो physically तो क्या है, naturally अगर दिखा जाए, तो उनके वो बहुत जादा क्या सकते हैं कि capable ही नहीं थे किसी चीज़ को करने के लिए, ठीक है, मतलब उनके हाथ पैर कुछ नहीं चलते थे, body का कोई movement नहीं होता था, लेकिन इन सारी समस्याओं के बावजूद भी, एक इनसान जो चल फिर कुछ नहीं सकता है, उस इनसान ने science में कितना बड़ा contribution दिया, Stephen Hawkins की जिसे अगर हम बात करें, ठीक है, तो वो क्या है, natural inequality तो थी न, लेकिन science, technology, इन सारी चीज़ की मदद से उनने उस natural inequality से उपर आते हुए, जो पहले criteria की तरह use की जाती थी कि इस distinction की मदद से आप बोल सकते हो कि कौन से inequality is justified है, कौन से inequality is justified नहीं है, लेकिन क्या होता है, but the distinctions is not always clear or self-evident, तो ये जो distinction किये जाते थे, these distinctions were not clear or self-evident, तो उसमें भी क्या होता है था, manipulation हो जाता था, तो और ऐसा माना जाता था कि natural differences जो है, व change natural inequalities also, ठीक है, हम natural inequalities को भी हटा सकते है, तो therefore, natural or socially produced distinctions are not sufficient to understand and assess the laws and policies of the society, तो society को अगर समझना है, equality के perspective से, तो सिर्फ naturally or socially produced distinctions की मदद आज क्या है, मतलब इन differences की मदद से, अब sufficiently society के जो laws हैं, उसे नहीं समझ पाओगे, equality के perspective से, तो therefore, many theorists today, differentiate inequalities in two groups, तो inequalities को अलग-अलग जो जैसे groups में देखा जाता था ना, तो अब क्या होने लगा कि बहुत सारे जो theorists हैं, वो inequalities को natural, मैंने आपको study में बताया था, कि natural or social के socially produced inequalities के perspective से ना देखते हुए, अलग दो groups में देखने लगे हैं, वो कौन-कौन से है, inequalities arising from our choices, और दूसरा है inequalities due to family or circumstances, समदे ज़रा इसका भी आपको एक brief explanation देता हूँ, तो आपको clarity हाँ पर भी आ जाएगी, क्या होता है कि हमने जो पूरी कहानी देखी, natural or social inequalities की, वो क्या है, वो अब acceptable नहीं है, क्यों, क्योंकि वो अपने आप में जैसे हम देखेंगे, तो क्या है कि यह जो differences थे, clear or self evident नहीं थे, और जो limitation थी, natural inequalities को हटाया नहीं जा सकता, alter नहीं किया जा सकता, तो आज तो उसे भी बदल सकते हैं, तो फिर अब क्या होने लगा, तो जो theorist थे, theorist ने क्या बोला, कि हम तो दो नए तरह के classification निकालेंगे, inequalities में, क्या है, कुछ inequalities, emerge होती है by our choices, ठीक है, जैसे for example बताता हूं, आपके पास भी 1 करोड रुपे, मेरे पास भी 1 करोड रुपे, बदाई हो, ठीक है, अब क्या होगा, आप सक्टा लगा देते हो, पूरे हार जाते हो, मैंने उसे 1 करोड रुपे का क्या क्या कर लिया, तो ये क्या हुआ, ये जो inequalities आई है, कि आप रोरपती में करोड रुपे, ठीक है, ये क्यों आई है, ये हमारी choices के कारण आई है, ठीक है, तो अब जैसी करनी वैसी भर नीट, हमारी choices के कारण inequality आई है, तो उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, तो एक तो inequalities होती हमारी choices के कारण, आप क्या career choose कर रहा हूं, दोनों अलग अलग जाएंगे, ठीक है, किसी के पास पैसा होगा, किसी के पास नहीं होगा, तो वो inequalities हमारी choices के कारण हुए, उन्हें inequality नहीं कहेंगे, क्यों, क्योंकि equality of opportunity तो थी, सहीं decision लेना, और गलेट decision लेना, उस चीज़ पर निरभर करता है कि हम कहां कौन किदर पहुच गया, ठीक है, अब दूसरी च बीज में inequality हो, यह justified नहीं है, ठीक है, तो जैसे हम क्या देखेंगे, sources of concern and should be minimized and eliminated, तो जैसे circumstances में वही बात की कही कि कोई अमीर गरीब है, तो इसका मतले भी नहीं कि अमीर को education मिलना चाहिए, गरीब को नहीं मिलना चाहिए, आपको equality of opportunity को provide करना पड़ेगी, ना, connect कर पारे ह हमने पिछले वीडियो में पड़ा, equality of opportunity, तो यह वाला जो inequality का कह सकते है, basis है, या फिर जो theorist इस group की inequality को देखते है, कि जो हमारे bus में नहीं थी, क्योंकि हम गरीब परिवार में पैदा हो, इसके मतलब यह नहीं कि we are not having right to have a quality education, ठीक है, यह वाला जो inequality है, इसके बारे में theorist सोचते हैं, ठीक है, it is a source of concern, concern and should be minimized and eliminated, इस चीज़ को कम किया जाना चाहिए, eliminate किया जाना चाहिए, ठीक है, इस चीज़ पर बात की जा रही है, अब हम आगे जो chapter है, तो उसको उसमें यही समझेंगे, कि जैसे, ऐसी inequalities जो हमारी circumstances, हमारी family के कारण develop होती है, वो कौन-कौन स समझेंगे inequalities के, उन्हें कैसे reduce किया जा सकता है, उस चीज़ के ओपर theorist भी सोचते है, हम भी पढ़ेंगे, हम भी सोचेंगे, और कुछ करना भी उस बारे में, ठीक है, इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे 3 dimensions of equality, chapter जो है, नए मोर प बात करते हैं, ठीक है, तो यह अभी तक की theme रही है, अब हम यह देखने वाले हैं, कि आप equality जब लाओगे, तो equality किन-किन dimensions पे लाओगे, ठीक है, तो 3 dimensions of equality जो है, आपको topic का जो crux है, वो मनें समझा दिया है, यह basically आपको introduce कर रहा है, आगे आने वाले 3 topics है, ठीक है, तो 3 dimensions of equality, और आप इस चीज को loop की तरह यूज कर सकते हो, इस video lecture को, जो आपने अभी तक क्या पढ़ा और आगे क्या पढ़ने वाले, उसके बारे में आपको बताता है, ठीक है, तो मतलब अभी तक आपने क्या देखा, अभी तक आपने यह देखा, कि inequalities जो है, तो वो natural inequality, social inequality, उसके are going to talk about, fine, देखो, we have seen these social differences, social differences हमने देखे कि सामाजिक, दरश्टी कोणों से अगर आप देखोगे न, तो क्या है, differences exist करते हैं, कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई male है, female है, अब male है, female है, तो उससे दिक्कत नहीं हमें, मतलब differences का है, differences एक तरह से diversity को आइड करते हैं, लेकिन उन differences के उपर जब क्या होता है, discrimination होता है, इन differences के चलते हैं, जो inequalities होती है, वो चिंता का विशह है, तो वो चिंता का विशह है, उसी के चलते हैं, तो कुछ differences, कुछ inequalities जो है, वो तो acceptable होती है, जैसे आप क्या देखेंगे, कुछ differences, कुछ inequalities acceptable कैसे होती है, तो मैंने आपको बता है लेकिन कुछ unacceptable होता है ठीक है जैसे अब क्या हो रहा है कि आप कह रहे हैं कि women को एक weaker sex की तरह consider करके चल रहे हो और उसी के चलते हैं you are denying them of their rights तो वो unacceptable है आये ना समझ में तो इस sense में we have seen the social differences और उन social differences के चलते inequalities exist करती है कुछ inequalities acceptable होती है कुछ inequalities unacceptable होती है जो unjust dhk होती है जिसे justify नहीं किया जा सकता हो unacceptable जो जिसे justify जा सकता हो acceptable ठीक है तो अब हम क्या देखने आले कि inequalities है तो उसी के लिए हम equality की बात करते हैं तो equality की जब बात करते हैं तीन दाइमेंशन कौन कौन से? Various thinkers and ideologies have highlighted three main dimensions of equality. वो क्या है? पहला political, दूसरा social, तीसरा economic. Political inequality क्या होती है? ओ, sorry, political equality की जब आप बात करते हैं. तो political equality क्या होगी? मतलब, राजनेतिक रूप से लोगों को समानता है मिल जाए. हिंदी में बता है, आप समझाता हो देखो. तो क्या होता है कि जैसे आप कह रहे है voting right की जब हम बात करते हैं? तो voting right हमारा एक political right होता है. Being a citizen of a country, we want political right. सभी को voting right मिलना चाहे. अब चाहे वो काला हो, गोरा हो, अमीर हो, गरीब हो, छोटा हो, मोटा हो, मेल हो, फिमेल हो, कोई भी हो. हर इंसान political right चाहेगा नहीं चाहेगा? तो political equality की बात की जाती है. तो एक dimension political equality होगा. इसे हम next video में subsequently क्या करेंगे, अच्छे से समझेंगे. फिर दूसरे dimension क्या हो जाएगा? social equality. अब आप एक समाज में जब इनसान रहता है न, तो समाज में बहुत सारी तरह तरह की inequalities exist करती है, और उन्ही inequalities को जो समाज में exist करती है, society में exist करती है, उन्हें तोड़के equality establish करना, social equality वाले topic में हम पढ़ेंगे. जैसे क्या होता है कि caste के basis पे inequality जो exist करती है, ठीक है, उसे खतम करके, एक caste neutral, caste neutral, देखो caste को अब खतम नहीं कर सकते हो, caste हमारे अंदर है, ठीक है, हम caste के अंदर है, लेकिन क्या है, उसके जो impacts है, caste के basis पे जो discrimination हो रहा है, मैं वहीं कहरो ना कि differences are not bad, differences है, तो गलत नहीं, differences are adding diversity to our life, लेकिन उन differences के चलते हैं, जब discrimination होने लगता है, तो दोस discrimination होने लगता है, तो दोस discrimination होने लगता है, तो social discrimination, social equality मां वह पढ़ेंगे कि सामाजिक द्रश्टी कोण से दिखा जा तो caste हो गया, यह जो है, इन dimensions पर equality establish करना है, और अगला है economic, तो economic inequality का मैंने आपको बहुत अच्छा नमूना प्रस्तूत किया था, ठीक है, मैंने बहुत सारे facts बताये था आपको, तो economic inequality भी एक बहुत बड़ा challenge है, तो इस topic में हम क्या करेंगे, economic equality को पढ़ने वाले हैं, ठीक है कैसे developed country और least developed country में differences, economic differences, अब country के अंदर भी अगर बात करोगे, तो कुछ एक strata जो है, तो वो क्या है, rich है, कोई एक जो है तो poorest है, तो वो richest पूरेस्ट वाला जो एक पूरा debate है, वो समझेंगे, तो यह subsequently one by one unfold होते चले जाएगा, तीन dimension समझ में आ गए न, तो मोटा माटी में आपको तीनों dimension बता दी है, अभी हम क्या करेंगे, one by one सारे dimensions को unfold करते जाएगे, clear हुआ, वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे political equality के बारे में, पॉलेटिकल equality, connect करो पहले टॉपिक को, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया कि there are three dimensions of equality, inequality को खतम करना है और equality को लाना है, तो अब inequality को खतम करके equality को लाओगे, तो equality किस मुद्धे पे लाओगे आप, ठीक हैं, तो जो तीन dimension में आपको बताया है, political, social, economic, उन्हें अब हम one by one पढ़ने वाले हैं, पहला dimension समझो, political equality, क्या होता है political equality, तो connect with the book, Indian Constitution at Work, यालि पुख पढ़िए अपने Indian Constitution at Work, आप ही की भुखे class 11 की, तो Indian Constitution at Work में आपने क्या देखा, क्या समझा, कि political equality होती है, democratic societies में, शब्द भारी लग रहे हैं, तो उन्हें explain कर देता हूँ, जैसे क्या होता है, democratic society में, जहां पे लोग क्या कर रहे हैं, अपने leaders को चूज कर रहे हैं, या फिर अपने representatives को चूज कर रहे हैं, उनके representatives जो हैं, तो उनके भिहाब पर decision लेते हैं, तो इस तरह की democratic society जहां पे लोगतंत रहे हैं, ठीके passe क्या होती है, तो जो जो democratic society होती है, उन democratic society में political equality होती हैं, अब political equality क्या होती हैं, सर फेले ये बता दो चलो वह भी समझाता हूँ, Political equality मतलब क्या है कि politically हर इंसान उस democratic process में भाग लेगा और वो equal front पे भाग लेगा जैसे आप अगर देखोगे तो voting right जो एक गरीब इंसान का होता है वही एक अमीर इंसान का भी होता है ठीक है ऐसा तो नहीं है कि अमीर इंसान है तो उसके दो vote count होंगे ठीक है सभी को equal voting right है चाहे वो किसी caste को किसी race को किसी भी religion को belong करते हो ठीक है चाहे वो rich हो poor हो चाहे वो male हो female हो चाहे वो बच्चा हो या बढ़ा हो नहीं बच्चों को voting right नहीं खुश मत हो ठीक है तो इस मायने में क्या है कि political equality का मतलब यह है क्योंकि अब बोलोगे एक सर यह तो discrimination है inequality है अवाद उठाने लगो गया ठीक है ऐसा नहीं है उसके पीछे भी क्या है justification है अभी समझाओंगा ठीक तो देखो political equality in a democratic society होती ही होती है ठीक है और यह political equality क्या करती है grants equal citizenship ठीक है equal citizenship मिलती है हर individual को जो उस देश का उस democratic society का part होता है और जब equal citizenship मिल जाती तो जो मैंने आपको बता है अभी क्या कि this citizenship comes with certain basic rights कुछ basic rights भी मिलते है citizenship के साथ साथ में जैसे right to vote तो यह political right का example हो गया कि सबको voting right मिलता है ठीक है freedom of expression चैप्टर पढ़ क्या हो पीछे freedom freedom आप क्यों मांग रहे हो समझना इस चीज को आप एक democratic country में जी रहे उसलिए freedom of expression मांग सकते हो आप बोलते हो कि मुझे मैं जो सोचता हूं उस चीज को बोलने की आजादी हो यही चीज आप तहीं monarchical form of government होती कहीं पर कोई monarch होता उस देश में जी रहे होते ठीक है पहुचा आदे आपको अकर North Korea ठीक है फिर वहां बोलके दिखाना है कि freedom of expression हो ठीक है तो वह क्या करते हैं में political equality मिलेगी ही मिलेगी ठीक है तो as a citizen you you are you are going to have some basic rights such as right to vote freedom of expression freedom of belief आप जिस धर्म को मानते हो जिस धर्म को follow करना चाहते हो आप democratic society में उसे follow कर सकते हो यही चीज आप किसी एक ऐसे देश में चला जाओ जो secular नहीं है ठीक है जो secular नहीं है का मतलब क्या है कि जहां पे कोई ए अब यहां फिर क्या सकते हो कि Catholic country हो सकता है तो वहां पर आपको यह freedom of belief नहीं रहेगा कि आप जिस धर्म को चाहे उस धर्म को follow कर लो ठीक फिर क्या होता है constitutional rights होते हैं कुछ हां यह चीज समझ लो जैसे जो political rights होता है अधिकतर constitutional rights होते हैं मतलब ऐसा नहीं कि आप पैदा होग लेकिन यह जो right to vote, freedom of expression, belief यह सारे क्या हैं यह constitutional rights की तरह consider किया जाता है कि जब एक democratic society अपना constitution बनाती है तो citizenship देती है और लोगों को बोलती है कि यह अधिकार हम आपको दे रहे हैं यह legal right है तो अब क्या है यहाँ पे अगर आप यह सोच रहे हो कि यह तो universal right होते हैं मतलब हर जगा democracy है नहीं है ठीक है तो यहीं पर हमारा argument fail हो जाता है कि यह rights जो है ठीक है it means that political equality is universal क्या इस तरह की political unity equality जो है ठीक है यह हमने जो पड़ी तो क्या यह political equality universal है मतलब सभी जगा अवेलेबल है तो नहीं सभी जगा अवेलेबल नहीं है देखो connect करते चलना हाँ अगर ऐसा हो रहा है मुझे लग रहा कि अगर फास्ट हो रहा है तो उसको एक बार फिर सम रिकाप कर लेंगे लेकिन कनेक्ट करते चलना तो इसट मींस देट political equality is universal तो नो ठीक है क्यों नहीं समझो considerable inequality can exist even in countries which grant equal rights to all citizens अब आपके मन में सवाल आया होगा कि वाय ठीक है मैं समझा देता हूं पहले देखो क्या होता है ठीक है connect करना क्या बताया मैंने आपको कि political equality होती democratic society में वहां के citizens जो होते हैं उन्हें कुछ basic rights मिलते हैं और यह basic rights जो होते है political equality को promote करते हैं ठीक है अब आप सोच रहोंगे कि क्या political equality जो है तो वह universally available है क्या हर इंसान के पास है यह सारे rights तो जी नहीं ठीक है कुछ ऐसे भी देश हैं ठीक है कुछ ऐसे भी देश हैं जहां पर आपको considerable inequalities देखने को मिल जाएगी असमानता है देखने को मिल जाएगी when it comes to these set of rights ठीक है इन rights यह जो rights हैं इस तरह की equality वह सभी को नहीं होती है ठीक can exist even in countries which grant equal rights to all citizens ऐसे भी countries होंगी जो बोल देगी हम equal rights दे रहें लेकिन politically जो rights होते हैं वो सबको equal women नहीं मिलेंगे ठीक है for example में जैसे आपको बताता हूं ठीक है for example एक example समझो अच्छे से चीज़े connect हो पाएगी example में हम क्या लेते हैं जैसे Saudi Arabia कर लेते हैं ठीक है वहाँ पे women जो है तो women को बहुत सारे front पे क्या किया जाता है क्या हो रहा है यहां पे जब उनको political equality deny की जा रही है तो यह क्या दर्शाता है यह दर्शाता है कि हां यह dimension है जहां पे हमें equality देना होगा ठीक है अब आप सोच रहा है कि वहां पे women को political equality क्यों नहीं मिल पाई है तो due to the differences in social and economic sphere due to the differences मतलब क्या है कि यहां पे inequality क्यों exist करती है पता है क्योंकि वहां का social and economic sphere ऐसा है connect करना बहुत अच्छी तरह से क्या हो रहा है लेगो कहानी को समझो कहानी को समझना क्योंकि Saudi Arabia का social and economic structure ऐसा है ठीक है कि वहां पे आप क्या होता है कि patriarchal society से मानके चले तो मेल्स जो है वह अपने आपको superior मानके चल रहे है वह इंडिय में भी मानके चल रहे है तो social inequality यहां पे भी है लेकिन हमने by law क्या कर दिया है by law political equality दे दिये women को लेकिन वहां पे क्योंकि उनके society ऐसी की वह मेल्स जो है वह by law भी women को equality नहीं देना चाहरे तो अब इससे एक interpretation आप यह भी निकाल सकते हो क्या निकाल सकते हो कि women जो है न women को या फिर आप किसी भी section की बात करो women को छोड़ो ठीक है आप किसी भी section को बात कर दो आप अगर political equality देना भी quality लाना होगी इसे हम अब यह जो पूरी theory पार्ट थी मैंने आपको समझा दिया है अब इसे example से समझों सटीक example देता हूँ analyze करना इस चीज को बैट के अच्छे से क्या हो रहा है कि आज आप देसे देखोगे तो कहीं भी books में नहीं लिखा ऐसा कि women जो है women के rights कम है और men के rights ज्यादा है ठीक है कहीं नहीं लिखा है लेकिन फिर भी क्या होता है women अपने आपको deprived feel करती है ठीक है मतलब उन्हें लगता है कि हमारे अधिकार कम है ठीक तो political rights तो है बोलो हाँ लेकिन आप societal level पकड़ देखोगे तो society क्या मान सिखता लेके चल रही है कि women inferior men superior है ठीक है तो इसके चलते हैं कि women ने एक notion अपने सिर पे डाले है कि they are inferior फिर क्या होता है अग ये notion जब डाल लिया ना तो उनको political equality होने के बावजूद भी वो उस political equality को exercise नहीं कर पाती है economic equality होने के बावजूद भी उस economic equality को exercise नहीं कर पाती है जैसे for example क्या होता आपने सरपंच पती का concept सुना है पंच पती जिसे कहा जाता है क्या होगा कि सरपंच women होगी अगर मान लो जो municipality के जो चुनाव होते हैं ठीक है में पढ़ा है आपने तो सीज को अब यहां theory क्या है अगर theory पढ़ पढ़ के आंसर लिखके आजाओ के कोई भी कर लेगा लेकिन जो आप पढ़ा रहे हो practically उस चीज के साथ अप्लाए करोगे ना तब मज़ा आएगा और तब पढ़ना सिद्ध होगा और पढ़ना तभी काम का आएगा चलो के example में जोड़ के देखते हैं हम जिसे कि क्या हो रहा है political equality के जब हम बात करते हैं तो political equality है कि women भी representative बन सकती है पंचायत के चुनाव लड़ सकती है सरपंज बन सकती है अब कोई महिला थी वह सरपंज बनी बधाईयों मिठाई बटवाई उन्होंने अब क्य नहीं है लेकिन वह उसने क्या मोलती है मैं पंच पती हूं और वह मिमन के नाम पे सारे decision कौन लेता है वह अंकल जी लेता है ठीक है तो इस सेंस में क्या हो रहा है कि social inequality होने के कारण क्या होता है कि political equality है भी तो भी वह क्या हो जाती है वह दब जाती है आ गया वही चीज economic inequality मे economic sphere में अगर आप जिससे देखोगे तो women जो है women are being paid less ठीक है ये fact है data है surveys में निकल के आया कि किसी एक job के लिए इतना male को pay किया जातना इतना female को नहीं pay किया जाता है income disparities होती है ठीक है क्यों होती है क्योंकि society सा मानके चलती कि महला है जो है वो ज्यादा पैसा नहीं कमा सकती है आगे समझ में तो इस तरह से क्या है कि सिर्फ political equality देने से कुछ नहीं होगा आपको दूसरे dimensions पर भी सोचना सोशल और economic sphere में भी दिखा जाए next video में हम social equality की बात करेंगे आगे ना समझ में topic को सिर्फ पढ़के आगे मत बढ़ा करो कभी भी ठीक है अब जिससे आपने यह theory का एक concept देखा यह theory थी लेकिन आप इसको जब practically अलग-अलग example से relate करोगे ना तब आएगा मजा आया समझ में ठीक है आशा करता हूं चीजें समझ में आई हैं इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे social equality के बारे में देखो कहानी सुनातों पहले एक राजा रानी वाली नहीं है लेकिन सुनों अभी तक आपने क्या पढ़ा तो आप तीन dimension देख रहे होती वो अपने citizens को politically equal rights provide करती है जैसे right to vote, freedom of speech and expression and some constitutional rights तो ये सारी चीज़ें आपको कहा देखने को मिलती ही political equality में तो हम क्या कह सकते हैं कि political equality से आपके सामने क्या outcome निकल के आता है equality before law निकल के आता है equality before law ठीक है equality before law निकल के आता है अब इसको समझते चलो फिर आगे connect करवा हूँगा मैं अब जब आप social equality की बात करते हो तो social equality के थूरू पता है क्या कोशिश की जाती है equality of opportunity provide करने की कोशिश की जाती है अब equality of opportunity कैसे provide करने की कोशिश की जाती यह सवाल आया होगा आपके मंद में अब मैं आपसे एक चीज़ और बोलता हूँ कि political equality और social equality जो है इन दोनों को एक सांत देखना है अब आपके मन में बहुत बहेंकर confusion हुआ होगा कि कैसे तो वही चीज़ हम explain करते हैं आपको तो देखो समझना political equality क्या करती पता है political equality remove any legal hurdles which might exclude people from a voice in government and deny them access to available social goods ठीक है अब देखो क्या होता है कि मान लोग एक male a female society में अब female को voting right नहीं मिल रहा is ठीक है female को voting right क्यों नहीं मिल रहा क्योंकि समाझ ये मानने चल रहा है कि female are inferior ठीक है गवर्मेंट एक डेमोक्राटिक गवर्मेंट बाय लवा ये बोलतेगी कि युनिवर्सल अडल फ्रंचाइजी है सभी को इक्वल वोटिंग राइट मिलेंगे तो उसके चलते क्या हो गया कि जो लीगल हडल था कि पहले महिलाएं आवाज भी नहीं उठा सकती थी क्यों कि लोगों को रोक सकता था फ्रण वाइज इन गवर्मेंट ठीक है तो वह लीगल हड़ गया उल्टाए एक सपोर्ट मिल एक बैकिंग मिल गया है पॉलिटिकल इक्वालिटी की नाम पर तो पॉलिटिकल उपर देती कि लीगल उस चीज को एक बैकिंग देती है एक और सब्सक्राइब तो क्या कर दिया देखो समझना बाइल तो ऐसा हो गया कि हाँ विमेन को भी वोटिंग रहेगा तो लीगल हडल तो हड़ गया लेकिन अगर सोचल एक्वालिटी नहीं है सोसाइटी में आज भी माइंडसेट अभी है कि मेल ही सुपीरियर रहेंगे तो वह फिम को जब पढ़ाएंगे लिखाएंगे नहीं तो आप देखो बाइलो का ही मना नहीं बोला कि पढ़ाओ मत विमेन को लेकिन क्योंकि सोसाइटी की सोच क्या है कि मेल डॉमिनिटेट सोसाइटी रहेंगे नहीं तो वह वोटिंग राइट मिल भी जाएगा तो विमेन को अपने बाइलाओ में बोल देंगे कि राइट टो एजिक्शन में हर बच्चा पड़ेगा तो वह जो लीगल हड़ था ना कि लोग बोलते ते गरीब का बच्चा इसको मत पढ़ाओ तो वह क्या है वह लीगल हड़ गया है लेकिन जब तक सोसाइटी में सोसाइटल एक्वैलिटी नह नहीं आएगी लोगों के पास में तो गरीब बच्चा कैसे पड़ पाएगा तो गवर्मेंट को क्या करना पड़ेगा बाइल राइट एजिक्शन तो देना होगा लेकिन सोसाइटी में एक्वैलिटी लाने के लिए वह स्ट्रक्चर भी बनाना होगा पूरा का पूरा पू स्ट्रक्चर पास में फृमेट अ क्वैलिटी नहीं फास का लेसे पास वाली को क्या से लिए लेजबियन गेवाली जो कम्यूटी है LGBT कम्यूटी उन्हें गवर्मेंट ने इक्वालिटी दे दिये कि उनका अधिकार है तो अब क्या होगा कि उन्होंने एक जो लीगल हर्डल था वो तो पार कर लिया है ना अब अब रिक्वार्मेंट क्या है कि आप सोसाइटल लेवल पर लोगों की थिंकिंग में जाना चाहिए तो आप क्या होगा कि सोसाइटल लेवल पर सोशल एक्वालिटी की डिमांड किसली की जाती ताकि एक्वालिटी ऑफ ऑपर्चुनिटी मिले मतलब उन्हें भी अपने आपको एक्स्प्रेस करने की मतलब बाय लोगों गलत कुछ नह कि सोसाइटी की सोच को हमें इक्वल बनाना है सोसल एक्वालिटी में दूसरे भी डाइमिंशन सा जाते हैं जैसे कि वह एक इंफ्रेस्ट्रक्चर पूरा होना चाहिए जैसे राइट टो एजुकिशन वाला एक्जामपल और अच्छा सूट करता है यहां पर कि राइट टो नहीं करेगी कि लोगर काश का बच्चा पढ़ पाए तो आप वहां पर सुसाइटल लेवल पर आपको बदलाव लाना होगा गौवर्मेंट को स्कूल बनाने होंगे ठीक है ताकि गरीब बच्चा भी पढ़ सके आया ना समझ में और इस तरह से चीज़े बदलेगी अगर आप सिर्फ बुक में पढ़ते रह जाओगे तो एक्जामपल से अगर नहीं जोड़के देखोगे तो कभी समझ नहीं आएगी इसके लिए एक्जामपल से जोड़ना बहुत जाता जरूरी है त्योरी आया समझ में इसी कारण और बच्चे बुक से भागते इससे पॉलिट इक्वालिटी देने जीसे कुछ नहीं होगा आपको समाज पे समाजिक स्थर पर भी चीजों में बदलाव लाना होगा LGBT कम्यूनिटी को पॉलिटिकल राइट तो दे दिये लेकिन लोग अभी एक्सेप्ट करने को तयार नहीं तो दिक्कते हैं ठीक है तो therefore reducing social economic inequality and guaranteeing certain minimum conditions of life to all the members of society is very essential ठीक है तो आपको political equality देने के साथ साथ social equality पर ध्यान देना होगा और social equality में क्या करना होगा कि जो social economic inequalities है ठीक है उन social economic inequalities को क्या करना होगा आपको reduce करके कुछ minimum basic requirement जो होती है इंसान के grow होने के लिए equality of opportunity है मैं लिखा था na equality of opportunity वो provide करना होगा यह topic मैंने समझाया था और आपको equality of opportunity मतलब क्या होती है कि एक level playing ground तो दे दो ठीक है अब आप क्या है जैसे आप बात कर रहे हो कि क्या रहना चाहिए social equality रहना चाहिए तो हर बच्चा पढ़ ले पढ़ने के बाद में अगर वो कु कुछ नहीं कर पाएगा तो वो तो inequality exist करती है ना जैसे क्या होता है मैं पताता हूं आपको समझना कि political equality की हर इंसान पढ़ सकता है लेकिन society में inequality इतनी exist करती कि अमीर और गरीब में बटे हुए है लोग समझो ठीक है social economic perspective से बता रहूं मैं आपको तो आप क्या होता है कि जो गरीब है वो क्या करेगा वो पढ़ नहीं पाएगा वो पढ़ नहीं पाएगा अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाएगा तो वह vicious cycle तो चलता ही रहेगा ठीक है अब लेकिन इस vicious cycle को चलते देखते रहों गया आप हो एक जो अमीर है वो परते जाए रहा है वो उसके बनाई जाए कि जो गरीब है उसके लिए गवर्मेंट सेट अप लाए कि लेवल प्लेइंग फील्ड तो आ जाए उस लेवल प्लेइंग फील्ड से फिर आगे चीज़ अपने आप बढ़ जाएगी ठीक है फिर क्या होगा कि अगर इसमें तो यह महनत करके आगे बढ़ जाएगा इसमें तो यह भी बढ़ेगा हम किसी को रोक छोड़ी ना रहे वह कहानी है यहां पर ठीक है तो तो जिसके पास पैसा है या फिर क्या सकते हैं कि जब जिसके पास रीच है वो तो अपना इलाज करवा फालेगा उसके पास नहीं हो नहीं कर बापाएगा Jaap क्योंकि राज क्रवा पाइस कारन किया है वह उसको अपनी जान घवांना पड़ी थी तो इस तरह से क्या होगा कि एड़किजक्टी है जो है वनोह सबके बसका नहीं है तो उस चीज़ को प्रवाईड कर pulling Surrey पिये स काम सब करते हैं लेकिन कोई एक्स्प्लाइट होता है कोई दिन बर पत्थर फोड़ता है और सिर्फ उतने पैसे कमा पाता है जितने में आप एक सिल्क खाके ओड़ा देते हो ठीक है तो वहां पर क्या है वह सब्सक्राइब करते हैं तो इस तरह से सोशल इक्वालिटी की बात की गई कि सामाजिक स्थर पर जाके क्या होगा यहां पर हाँ अब देखो इन दी अपसेंस ऑफ सच फैसिलिटीज इडिफिकल्ट फॉर अगर मानलो कि यह जो डाइमेंशन बता है मैंने आपको यह इक्वाल करते हैं इसलिए सोशल इक्वालिटी बहुत जाला जलूरी है और सोशल इक्योटी और उपकर दो थे लेकिन आपको लाग से उपर जाकी ऑक सोसाइटी सब्सक्राइब करना इंफ्रेस्ट्रक्चर देना आता है कि इंफ्रेस्ट्रक्चर देतो ताकि सब लेवल प्लेइंग ग्राउंड पर जाए लेकिन इंडिया में दो समस्यां सोशल इक्वालीटी की जब बात की जाती है एक तो व्रॉट सोशल इक्वालिटी में समस्या यह है कि व्रॉट में सभी जगा और इस कारण से social inequalities है लेकिन हमारे हां समझ से यह कि हमारे हां कुछ customs भी ऐसे हैं जो societal level पर inequality को बढ़ावा देते हैं जैसे क्या custom हो गए जैसे custom की बात की जाए तो caste system ठीक है caste system जो है तो वो क्या है हमारे हाँ देखा मतलब exclusively for India वाला system है caste system का जहां पर आप देखते हो कि समाज किस तर पर क्या होड़ा है लोगों के बीच में inequalities exist करती है कोई upper caste का है कोई lower caste का और वो लड़के मरे जा रहे उसी चीज में कि upper caste है lower caste है और इस कारण से क्या होता है कि inequality exist करती society में तो मैंने आपको वह बताया कि यह जो social equality करने की बात की जाती है equality of opportunity प्रोवाइट करने की बात की जाती है तो इंडिया में situation जो है it comes with dual challenges दो-दो समस्या है एक तो क्या है lack of opportunities और we can say lack of facilities और साथ ही साथ में कुछ ऐसे customs भी prevail करते हैं country के लग अलग पार्ट में जिसके चलते क्या लोगों को equality of opportunity मतलब या फिर कहलो कि social equality को practice करने में दिखकर जाती है example के तो विमें education and right of inheritance दोनों दोनों topics को अच्छे से समझना हां अब देखो क्या होता है by law हम देखेंगे तो fundamental right क्या है हमारा right to education fundamental right आता है by law article कौन सा है बताना मुझे comment section में मिन इंडियान constitutionate work quality book में पढ़ा है अच्छे से ठीक है तो विमें education क्या है हमारा एक तरह से देखा जाए तो विमें education मारा fundamental right है मतलब क्योंकि right to education है तो उसमें women भी आगए men भी आगए सब आगए ठीक है लेकिन अब वह political right तो दे दिया हम महिलाओं को नहीं पढ़ाते हैं ठीक हम यह मान के चलते हैं कि घर में अगर दो बच्चे हैं तो किसको preference दी जाएगी mail को preference दो क्योंकि इसको पढ़ा लड़की का तो क्या है शादी करवाना है घर चलाएगी हो तो ऐसी सोच है ना तो सोच के चलते क्या होड़ा है उस सोच के चलते inequality exist करती है आगे समझ में तो social equality establish करने की जब बात आती है खास करके इंडिया के case में तो इंडिया के case में social equality को establish करने में dual challenges है पहला facility वाला facility के challenge को अगर overcome कर भी जाओगे तो समस्या कहां खड़ी है तो समस्या खड़ी है customs में हमारी सोच में हमारी practices में हमारी societal thinking में ठीक है उसे भी overcome overcome करना एक बड़ा challenge होता है जैसे एक example for men education कर दिया एक ऐसे एक example right of inheritance तो by law जो संपत्ती मेरी होगी ठीक है अभी जो की कुछ नहीं है तो अब मेरी संपत्ती होगी वह क्या होगी मेरे बच्चों में बाट दी जाएगी ठीक है मेरे बच्चों में मतलब क्या मेरे लड़के को भी मिलेगी मेरी लड़की को भी मिलेगी मेरी property लेकिन अब हमारे यहां क्या है देको लड़के लड़की सभी को property मिलेगी ठीक है 2005 में और जो हिंदू सक्षेशन एक था उसमें भी अमेंडमेंट करके यह बोल दिया गया पहले लड़कों को ही मिलती थी ठीक है अब क्या बोल दिया गया लड़के लड़की सभी को मिलेगी क्या प्रॉपर्टी में equal हग मिलेग लेकिन कस्टम्स क्या है कि लड़किया अगर प्रॉपर्टी में हिस्सा मांग लेती है न तो बस भीया पूछो ही मत बोल देते कि हाँ आप क्योंकि बाइल ओ तो है तो देना पड़ेगा हिस्सा प्रॉपर्टी में तो प्रॉपर्टी में हिस्सा तो देते हैं लड़कियों सफिशेंट नहीं है, गवर्मेंट पो सोशल एक्विटी पे भी काम करना होगा। उस सोशल एक्विएलिटी में भी आप फैसिलिटीज के सांस साथ में आपको कस्टम्स पे धियान देना होगा। कि वो कस्टम्स को कैसे अकमडेट किया जाए। तो देखो, अब ये dual challenges है ना, शांद पर list when we look at this when we look at this chain- Lup会 चैजन से अब तो सब्सक्राइब आपको facilities लाना होगी, तो उस-अब का होता कर।- में state as a significant role to play in such matters state क्या करे? स्टेट पुरी प्रोवाइड करें करें प्रॉपर स्कूल स्कूल प्रोवाइड करें विमेन आजीय की समझ से खतम हो जाएंगी इस्ट 온 क्या दिया जा आ जह कि कि स्टेट प्रॉपर नरिश्मेंट प्रोवाइड करें ठीक है ताकि बच्चे क्या रहें जो गरीब बच्चे माल निट्रिश्ट अगर रह जाते हेल्थ कंडिशन उनकी सही नहीं हो पाती है तो आंगनवाडी वगेरा मझे से क्या करें यह सारी चीजे करने में स्टेट बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले कर सकता है सोशल इक्वेरिटी स्टैबिश करने में साथ ही साथ साथ ही साथ देखो बट अलाउंग विद अब सोशल एक डामेंशन तो आपने टेकल कर लिया लेकिन कस्टम्स को बदलना हो तो वहां तो लो विडियो देख रहे है ना मुझे नहीं पता है वीडियो कौन-काchy59 कश्मीर में भी बच्चे देख रहे होंगे करना टक में लेकिन आप मैंसे कुछ और मैंने जितने इसजाम style को को रिलेट कर पा रहे है ज़िए आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ यह स्टोरी तो आपके घर जो हमारी सोच जो है तो उसको बदलने में क्या होता है social groups और individuals important role play कर सकते हैं अगर आप इन सारी जो examples मैंने बताया थेगा political theory book को excited रखो जो examples अभी हमने discuss किये यसी समस्या हैं अगर कहीं पर कैसी समस्या हैं कि अगर कहीं पर आप देख रहे हैं आप मान लीजे कि अभी आपके बस में कुछ चीज़ा नहीं लेकिन कल को जब आपके बेटे-बीटी होंगे ठीक है होगी ना शादी कल को आपके बेटे-बीटी होंगे तब आपको क्या करना होगा individual level पर change लाना होगा और वही एक तरीका है जिससे हम social equality को establish कर सकते हैं समझ रहे हो बात की गहराई को ठीक है तो बट along with that social group and individual also have a role to play in raising awareness and supporting those who want to exercise their rights Is that clear? ठीक है? वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे economic equality के बारे में economic equality के बारे में क्या पढ़ने वाले हैं? पहले इसको समझो हम दोग यह देख रहे हैं कि अलग-अलग dimensions होते हैं equality equality को स्रीप आप एक front पे achieve नहीं कर सकते हैं कि gender equality लिया है, मतलब equality आ गई है equality अलग-अलग तरह से आपको ensure करना होगी क्योंकि अलग-अलग dimensions पे inequality exist करती है तो किन-किन dimensions पे equality लाना है हम तीन dimension पढ़ने वाले है political dimension हमने पढ़ लिया पिछले वीडियो में दूसरा हमने क्या देखा कि equality जो है आपको social dimension पे सामाज एक स्थर पे भी समानता है लाना होगी तो हमने वो भी देखा जाती है legal level पे ठीक है अब फिर political equality जब दे दोते हो आप सभी को equal voting right दे दिया है लेकिन society भी तो उस तरह से सोचना चाहिए कि सभी लोग equal है male female equal है upper caste lower caste equal है तो आपको societal level पे भी equality लाना होगी equality of opportunity का ध्यान रखना होगा वो सारी चीजे हम अभी तक पिछले वीडियो में समझ चुके हैं अब हम क्या पढ़ने वाले हैं अब हम तीसरा dimension देखेंगे equality का जो कुछ हद तक social equality से जुड़ा हुआ है ठीक है और जो कुछ हद तक political equality से जुड़ा हुआ है ठीक है एक mix match है उसे समझो वो है economic equality अब economic equality के जब हम बात करते हैं तो economic equality को थोड़ा सा recap करो economics आपने पढ़ा 10th class में अब economics जो आपने पढ़ा तो economics को money, economy in terms में देखते हो ठीक है economics को आप क्या करते हो money और economy in terms में देखते हो कैसे कि जब भी हम economic की बात करते हैं हर चीज को monetary value से connect करने की कोशिश करते हैं हम देखते हैं कि economy में किस तरह से चीज़ा चल रही है कहां से पैसा आरहा है कहां को जा रहा है ठीक है, अलग-अलग sectors को पढ़ते हैं हर चीज को monetary terms में देखने की कोशिश करते हैं तो उसी तरह से economics क्या है money या economy है at the simplest level तो अब उसी simplest level पे अगर हम economic equality को समझने की कोशिश करते हैं तो economic equality क्या होता है कि it refers to the availability of equal wealth proper distribution of income between individuals और classes individuals और classes के बीच में आप equal wealth को जब distribute कर देते हो ठीके? individuals और classes के बीच में जब आप equal wealth को distribute कर देते हो तो वो क्या कहलाता है? वो economic equality कहलाता है आगे समझ में वो economic equality कहलाता है एक बार फिर से समझो कि inequality है इसलिए हम equality पढ़ रहे हैं और ठीके? मतलब क्या होता है कि लोगों के बीच में equal wealth distributed नहीं है कोई अमीर है कोई गरीब है ठीके? अब कोई अमीर और गरीब है तो अभी आगे बताऊंगा मैं आपको ठीके? लेकिन हम क्या करते हैं? प्रयास करते हैं कि जो differences हैं in terms of wealth proper distribution of income ठीके? तो हम उसे कम कर सके हैं और उसे जब कम करते हो आप तो वही economic equality कहलाता है economic justice कहलाता है clear हुआ? ठीके? तो the significant differences or disparities is known as economic inequalities और हम equality की बात क्यों करते हैं? क्योंकि inequality exist करती है तो जब लोगों के बीच में क्या होता है? equal wealth नहीं होती है ठीके? जब लोगों के बीच में जो distribution है wealth का income का वो क्या होता है? वो uneven होता है तो ये जो significant differences ऐसे देखने को मिलते हैं उन significant differences को आप क्या कहते हो? economic inequalities कहते हो ठीके? उन significant differences को आप economic inequalities कहते हो समझ में आगई कहानिया तक? ठीके? समझ में आगई कहानी तो मुस्कुराओ अब आगे समझो क्या है? सबस्य यह है कि आप economic inequalities को measure कैसे करते हो? आपको बुखार आता है तो आप temperature measure कर लेते हो लेकिन यहाँ पर economics की बात की जारी तो आप measure कैसे करोगे? तो economy में बुखार का काम पैसा करता है जिसके पास नहीं होता हुझा उसे बुखार आ जाता है जिसके पास ज़्यादा हो जाता हुझा उसको भी बुखार आ जाता है तो सवाल यह आता है how to measure economic inequalities measure कैसे करोगे economic inequalities को तो measure करने का क्या तरीका है अगर आप से ही पूछा जाए आप बताओ कि आप दो लोगों को economic inequalities दो लोगों के बीच में है या नहीं आप कैसे measure करोगे तो आप उनकी income देखोगे आप उनकी income देखोगे बोल दो कि आप relative difference को measure कर लो तो economic inequalities आपके सामने आजाएगी ठीक है तो how to measure economic inequalities by measuring relative difference between rich and poor rich और poor के बीच में कितना difference है उस चीज़ को measure कर लो तो आपको economic inequalities समझ में आजाएगी कि हाँ ये अमीर और गरीब है अमीर और गरीब के बीच में जिसे कोई इतना मीर है कि पैसो के बिस्तर पर सो रहा है कोई इतना गरीब है जिसको खाने के लिए पैसे नहीं है तो उनके बीच का जो gap है ना वो जो glaring differences आपको दिख रहे हैं वो economic inequality को दर्शाते हैं एक और तरीका क्या होता है economic inequalities को measure करने का by estimating the number of people below the poverty line poverty line क्या होता देखो तो poverty line यह line होती है अब इसको लक्षमन रेखा मस समझ ले ना poverty line क्या चीज है poverty line का concept समझो कि जैसे यह जो poverty line रहती है तो government क्या करती है हम गरीब किसे कही है यह समझो गरीब की definition सुनो गरीब की definition बड़ी dynamic होती है क्यासे है मानलों एक देश है जहां पर किसी के पास खाने कोई हि TCP के पास खाने को नहीं है तो वहाँ पर किसी के पास एक रोटी भी है ना तो बहुत अमीर इंसान होक्या अब बात करते हैं कहां की एक developed country hanging एक developed country में जहां पे लोगों के पास में मतलब भुका कोई नहीं, सभी के पास खाने के लिए खाना है, रहने के लिए घर है, सारी चीजे है, अब क्या होता है कि majority of them are having car, सभी के पास में car है, एक इंसान के पास car नहीं है, तो जिसके पास car नहीं है, वो इंसान क्या हो जाएगा तो वहाँ पे गरीब हो जाएगा, आगे समझ में, car नहीं है, तो सब society वाले क्या बोलेंगे बिचारा गरीब है car नहीं है, तो poverty की definition क्या है, बहुत dynamic है, अब आप किसे गरीब कहोगे, किसे गरीब नहीं कहोगे, तो depend करता है आपकी country की economic position पे, क्या आपकी country की economic position क्या है, त ठीक है, मतलब जो basic necessities होती है life जीने के लिए, वो उसे पूरी कर सकता है, luxury की बात नहीं कर रहे हम, ठीक है, ऐसा नहीं है कि government ने poverty line जो set कर दिये, तो इससे उपर जितने भी लोग है, सब 5 star hotel में खाते है, ऐसा नहीं, मतलब इस line से उपर जो भी लोग होंगे, line क्या होगी, poverty line मतलब estimated amount होगा, आप मुझे एक homework देतों में चलो आपको, कि आप estimate करोगे कि हमारी country की poverty line जो है, कितने पैसे पर fix की गई है, मतलब रूपय में डॉलर में, जो देखना है आपको, तो कितने रूपय पर fix की गई है poverty line, आज के 2011 के census के हिसाब से देखना, ठीक है, 10th में, 9th म मतलब वो क्या है कि वो poverty line से नीचे है, वो गरीब है, वो poverty के अंदर जी रहे है, तो आपके होगा कि अगर majority of proportion, just 100% population है आपकी, तो 100% population में से अगर एक बड़ा हिस्सा जो इस poverty line के नीचे जीता है, तो उसका मतलब क्या है कि inequalities exist करती है, ठीक है, inequalities exist करती है, एक बड़ा हिस्स करते हैं, फिर आप कहलो कि इस चीज से आप मेजर करते हो, economic inequalities को, economic inequalities है, तब ही हम economic equality की बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि economic inequalities exist करती है, इसलिए हम equality की बात करते है, समझ में आया एक concept यहां तक, अगर आप इतना समझ पाया तो आप एक basic idea लग गया आपको, अब चलो दूसरी CD प ही है, हम economic inequality की बात करते हैं कि अमीर और गरीब के बीश में फरक है, in terms of wealth, in terms of income, फरक है भी है, ठीक है, अब लेकिन सवाल यह आता है हमारे सामने, क्या सवाल आता है, कि जो economic inequalities हैं, इन inequalities को कम कैसे किया जाए, क्या दोनों को बराबर पर ला सकते हो, तो नहीं, बराबर पर absolute economic equality, मतलब कि सभी की income एक जेसी हो जा यह कभी हो ही नहीं सकता है, और ना यह कभी हुआ है, क्यों कि society में हमेशा से ही, किसी के पास ज्यादा पैसा रहता है, ठीक है, किसी के पास कम रहता है, ठीक है, तो इस तरह से क्या है, 19-20, 19-20 चलता रहता है, लेकिन वो 19-20 चले तो अच्छा है, आया समझ में, 19-20 चले मतलब क्या है कि कि किसी के पास 1000 रुपे, किसी के पास 800 रुपे हैं तो चलेगा, अगर inequalities ऐसी है कि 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 पास 1000 रुपे हैं तो क्या होगा, तो दर्द होगा, ठीक है, तो समस्यां है आएगी society में, मतलब एक section बहुत जादा deprived है और एक section बहुत जादा luxurious life जी रहा है, ठीक है, तो society absolute economic equality कभी achieve नहीं कर सकती है, जो कि कभी हुई भी भी नहीं है, history से अगर आप उठा के देखो के तो हमें साथ disparity रही है, ठीक है, but most democracies today try to make equal opportunity available to the people, ठीक है, society क्या absolute economic equality पे नहीं आ सकती है, लेकिन अधिकतर democracies क्या try करती है, अधिकतर democracies ये try करती है, कि वो equal opportunity दे सके लोगों को, अब देखो, equal opportunity देने के क्यों बात की जारी है, इसको अच्छे से समझना, यह मैंना आपको social equality में भी थोड़ा से समझाए था, क्या होता है कि economic inequalities है, अब एक family के पास में तो बहुत पैसा, एक family के पास पैसा नहीं है, जिसके पास उनने अपने बच्चे को पढ़ाया, वो बच्चा पढ़के और पैसा कमा रहा, पैसे से पैसा बना लिया उनने, अब inequalities के चलते हैं, जिसके पास पैसा नहीं है, वो अपने बच्चे को नहीं पढ़ाया, तो क्या होगा, कि उसके बच्चे पढ़ नहीं पाएं, तो वो क्य education की importance नहीं समझेगा education जो है हमेशा education is not equal to money पैसा कमाने के लिए नहीं पड़ा जाता है ठीक है अपने आप को बढ़ाने के लिए पड़ा जाता है समझना education का सही definition यह है कि आप हमेशा education को पैसे से मच जोड़ना कभी भी अगर पैसे से जोड़के देखोगे तो आप education नहीं देर हो आप business कर रहे हो आगा है समझ में तो आप में skills आपका सोचने का तरीका कितना इंप्रूव होता education के बाद में आप में क्या skills आती आप क्या नया सिखते आप life को किस perspective से देखते वो that is the true meaning of education आया समझ में तो खेर हमारी कहानी कहांती हाथ हो जिसने नहीं पढ़ाया तो आप क्या होगा वो अपने बच्चों को भी नहीं पढ़ाएगा इस वोड एक लीज़ गीव दिस वोड आप लेस्ट गीव दोज वो फो फेलेंट अटेमिनेशन दी चांस तो इंप्रूव दियर कंडिशन अब समझो तेखना है क्या है कि अब गवर्मेंट स्कूल क्यों चलाती पता है आपको मैं बहुत अच्छी आपको प्रेक्टिकल ब प्राइवेट स्कूल में बढ़ियां से बढ़ियां कोचिंग में जाके अफॉर्ड करके अच्छा कॉलिटी एजिकेशन पा लेता है और वो क्या करता है बहुत कुछ अच्छा कर पाता है लाइफ में ठीक है अब होता है कि इसके पास पैसा नहीं है ना एकनॉमिक फूल जो एक फूल को जब आप लगाते हो ना तो वो फूल खिलेगा या मुर्जा जाएगा डिपेंड करता है कि उसको सरकमस्टाय मतलब बीज में तो पॉटेंशियल होती ना ठीके लेकिन हमारा system जो है ठीके हमारी inequalities जो थी उसने एक potential का गला घुट दिया आया समझ में अब उसने जब एक potential का गला घुट दिया तो यहाँ पर गलती किस की थी उस बच्चे की थी या circumstances की थी या फिर government की थी तो हम क्या कह सकते हैं कि किसी एक की गलती नहीं बोल सकते हैं गवर्मेंट इक्वल उपर्चुनिटीज दे दे मतलब क्या एक ऐसा सुना भी होगा ना कि आप हमें बस क्या देतो बरावरी का मौका देतो बाकि हम हमारे हका तो चीन के लिए लेंगे तो उसी तरह से क्या होता है कि economic equality की जब बात की जाती तो गवर्मेंट क्या करती एक् पर्चिनिटीज दी जाए तो जिनके पास में क्या है टैलेंट है उपर्चिनिटीज है वो इंसान क्या कर पाए अपने टैलेंट के दम पे बहतर कर पाए उस economic inequality के सरकल से बहार आ सके आये समझें तो यह objective होता है गवर्मेंट स्कूल का कि वहां पर क्या आप अब देखो व यहां पे quality education मिलती है ठीक है वो चीज है अब इन सारी कहानी के अलावा और क्या है मेगनेट ब्रेंज भी कही ना कहीं हम economic equality प्रमोट करने की कोशिश कर रहे है तो आया समझ में यह तो पूरी कहानी समझ में आपको तो इस तरह से society का है कभी भी absolute equality वाली position में नहीं आ सकती ल देखो यह genuine है बहुत क्या कह सकते है रेलेटेबल है कि आज आप सभी लोग 11th में हो 12th में हो 12th के बाद ने आप और पांच साल दस साल जित्ता पढ़ना है पड़ो खुब पड़ो फिर उसके बाद में जब आप पैसा कमा होगे तो जरूरी नहीं कि हर इंसान समान रूप स पैसा कमाई कोई ज्यादा कमाएगा कोई कम कमाएगा लेकिन ये पोजिशन होगी कि कोई बिजनसमेन बन गा तो करोड़ो कमा रहा है किसी ने बहुत अच्छा कुछ पढ़ाई करके software engineer बन गया मान लो तो लाखों कमा रहा है अब ऐसा नहीं कि लाखों कमाना अला भूका मर जाएगा तो इक्वल ऑपरचुनिटीज इने के बावजूद भी जैसे मैंने बताया आपको कि सबने एक जो है तो करोड़ों कमा रहा है बिजनस करके एक लाखों में कमा रहा है तो एकनोमिक इनिक्वालिटीज में एक्जिस्टू कंटिन्यू एक्वल ऑपरचुनिटी हो टीचेर बन गया उतना पैसा नहीं कमा रहा है लेकिन देश का भरष्य बना रहा है वो तो एक तरह से क्या हो गया कि दोनों ही पैसे कमारे एक बहुत जादा कमा रहा है बहुत मतलब बहुत कंभी नहीं कमा रहे ठीक ठाक पैसे कमा रहा है तो सेंस में क्या है कि economic inequalities exist कर रही भी भी लेकिन क्या है वो justify कर सकते हो आप इसको क्यों क्योंकि वो अलग अलग टैलेंट्स स्किल्स पैशन रूणने वाली बात हो जाती है clear वह यह कहानी थी यहां पर तो यहां पर क्या है कि यह जो इस तरह की क्या है कि पूरी तरह से सुसाइटी को कह सकते हैं कि डार्कनेस में ले जाती है यह एकनोमिक इनिक्वालिटी तो एक्जिस्ट करना ही करना है जस्टिफाई कर सकते हो ना इस चीश को कैसे चलो तो आप देखो चिंता का विशय लेकिन क्या है चिंता का विशय यह है कि कोई आज गरीब पैदा हुआ है उसमें कोई दिक्कत नहीं है बहुत सारी मूवीज में डायलोग सुना होगा आपने ठीक है कोड्स देखें होंगे क्या कि अगर आप गरीब पैदा हुआ उसमें आपके कोई गलती नहीं है लेकिन आप गरीब मर रहा हो उसमें आपकी गलती है ठीक है तो वही चीज़ है कि इनिक्वालिटी जो पर्मान नहीं होना चाहिए एकनॉमिक एक्वालिटी की जब आप बात करते हो तो ये मुद्दा बहुत इंपोर्डेंट हो जाता है इस बिकम्स दी मैटर ओफ टिबेट कैसे वह में समझाता हो कि कहीं पर एकनॉमिक इनिक्वालिटी अगर क्या है पर्मानेंट है जैसे क्या हो रहा है तो वह जो पर्मानेंट इनिक्वालिटी जाती है वह मैटर ओफ इस टो क्या होता इससे सोसाइटी हमेशा इक लिए डिवाइड हो गई कि यह लोग हमेशा ही गरीब रहने वाले है यह लोग हमेशा ही अमीर रहने वाले और इस cycle को तो तो क्या होगा एक साइकल कैसे बता रहा हूं तो जैसे एक क्या है rich class जो उपर एक poor class जो नीचे है अब क्या हो रहा है तो एक equal platform अगर मिल जाएगा तो उसपे क्या होगा कि poor उपर आ जाएंगे ठीक है अब equal platform पे ऐसे नीचे आ जाएंगे लेकिन race तो यहीं से स्टार्ट होगी ना तो race स्टार्ट होने अला पॉइंट अगर बराबर होगा तब आप economic inequality जो permanent inequalities है उन्हें भी खतम कर सकते हो ठीक है तो economic equality establish करना है तो आपको permanent inequality जो है वो आपके लिए matter of concern हो जाता है उसे खतम करना है और वो कैसे किया जा सकता है by providing equal opportunities आये नहीं समझ में यहां तक ठीक है अब देखो एक चीज़ और बताता हूं मैं आपके conclusion क्या रहा ठीक है तो permanent inequalities जो है तो they are more dangerous for a society because the society would become divided ठीक किसके बीच में divided हो जाएगी एक class वो होगी जिनके पास considerable wealth होगी होगी खूब पैसा और एक class वो होगी जो विच रिमेंड पूर वो जन्रेशन ठीक है पीडी दर पीडी से गरीबी को जो सहत्यार एक class वो हो जाएगी और इसके चलते होता क्या होता है अब समाझना एक विनिट के लिए हम जैसे देखते हैं अधिकतर crime rates जो हो गए ठीक है अधिकतर crime rates में जो proportion आता है तो वो over the generation जब वो क्या होता है कि एक पूरी की पूरी society poverty में फसी हुई है ठीक है उपर नहीं आ पा रहे है और उपर नहीं आ पा रहे सिर्फ monetary terms में बात नहीं की जा रही यहां पर गहराई समझो देखो तो वो क्या होगा कि दूसरों की सोच से influence हो कि वो भी बिगड़ जाएगा तो इसके चलते क्या उपर आने के chances कम रहते हैं और जब उपर आने के chances कम रहते हैं तो वो किन मतलब उन्हें ऐसा लगेगा न कि यह पैसा देने वाला तो कोई है नहीं हमको ठीक है पैसा कमाने का सारीका फिर वो क्या ढूंडेंगे तो violence, resentment तो society में violence, resentment तो होगा ही होगा साथ ही साथ में क्या होगा crime rates इन सारी चीजों में भी problem आएगी मतलब इन सारी चीजों में भी contribution जो है तो lower status बढ़ने लगेगा तो इस sense में क्या और ये भी हो सकता है कि society जो haves और have nots में बटी है न और यही मतलब यही issue को जब आप consider करते हो तो इसी के चलते क्या policies वगरा जब बनाए जाती reform लाया जाता है न तो यही difficulty भी हाँ पर आती है कि इस section को ऊपर लाना बहुत difficult हो जाता है क्यों क्योंकि वो जो एक circle पूरा बनेगे circle को तोड़ना उस circle में कैसे आप equal opportunity के थूर जा है वो हो सकता है education, सिर्फ education ठीक है मतलब आपको पता नहीं चलेगा ऐसा कहा जाता ना कि शिक्षा उस शेरनी का दूद है कि जिसने भी पिया उसने धाड़ा है तो उसी तरह से क्या है कि आप education के through अगर इस society में penetrate करने की कोशिश करोगे believe me बहुत miraculous result आपके सामने आएंगे जैसे आएंगे जो चौका देंगे ठीक है तो यह सारा सब कुछ था economic equality के बारे में जो मैंने आपको बताया I hope you got the concept तीन तरह के dimension जो थे social political social political or economic equality वाले तीनों dimension हमने आपको समझा दिये अब जैसे मैंने आपको बता है society have or have nots में divide हो जाती है तो बहुत सारी ideologies जो वो economic position के उपर based है जैसे आप देखो के marxism जो होगी ठीक है marxism में जिसे आप communism को समझोगे फिर capitalism को socialism को feminism को तो हम क्या करने वाले हैं हम equality के perspective से ही chapter के perspective से economic equality के perspective से अब यह ideologies को one by one समझने वाले हैं ठीक है मज़ा आएगा सारी ideologies को अच्छे से समझना so with this we come to an end of our topic यह topic हमारे complete होता है आशे करता हूँ चीजें हां तक समझ में आई है किसी परकार का doubt है feel free to ask in comment section मिलते है next video में अगले topic के साथ और उससे पहले important चीज़ क्या है